एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूर्वान्चल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहु बली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूर्वान्चल के सियासत का मरकस बना दिया केंद एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बलकि कई खाकी वर्दी धारक भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सका खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रगए ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में सम्मान के साथ एक वक्त लिया जाता वो परिवार अपने अलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेड बॉडी को बांदा से गाजी पुड ले जाया जा रहा है उस शक्स का नाम मुक्त 18 साल से सलाकों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुत्बा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से गाजी पुर के आसपास के लाकों में मुक्तार का सियासी दबदबा कभ गर्माहट ऐसी के बांदा से 112 किलोमीटर दूर बैठे कॉंग्रेस नेता पप्पू यादव समेट विपक्ष के कई नेता 862 किलो मीटर दूर बैठे, कॉंग्रिस नेता पप्पू यादव विपक्ष के कई नेता, माफिया की मौत को हत्या बता कर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे है ब्यार की राज़ारी पटना में पूर्व उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी मुक्तार की मौत में साज़िश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र मामलो और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जगरे में बीमार होने पर नियायलाय ले जाते समय अस्पिताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्महत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाय के नियाय धीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिखा यूपी में खानून व्यवस्ता का शुन निकाल है इस पर उन्होंने समाप्त किया यूपी बियार की सियासत में माफिया मुक्तार अंसारी की मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाय जा रहे थे असादुदीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके के बयान क्या माहौल खराब करने के दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास मेहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारुप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गूंज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्ट्रि प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्ट्रितिक विशलेशक है सतीश केसिंग सहब भी आपको नजर आ रहे हैं जो कि वरश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहाँ पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में क्रिश्णानन राय की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदत से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शिरुवात करूंगी लेकिन उससे पहले प्यूश राय क्रिश्णानन राय की बेटे इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई द रहे हैं मैं शिरुवात करूं से पहले आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूं यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल ये है कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं वोट बैंक के लिए कानून व्यवस्ता के लिए या पता नहीं ये तीन आपके सामन के आप्शन है वोट करते रहिए आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णन राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहले शुरुवात मैं उनसे करना चाहती हूं प्यूश जी इस वक्त दो ऐसे चहरे हैं जो इस डिबेट में आपके स्टेडी में ला रहे हैं देखिए यह निश्य तोर से एक जाज का विशा है पोस्वाटम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आही जाएगी न्याइक जाज भी देजा चुकी है और जहां तर मेरा मानना है कि ऐसे ही एक आवेदन हम लोगों ने दो हजार पांच में आदरन मुलायम सी म्यादर जी और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी नियाइक जाज को देने के लिए तो यह देखिए एक नियत के परिवर्तन पर मैं बात करता हूं राजनेतिक दलों के जो नियत रहे हैं 2017 से पूल के सरकारों में जो सरक्षन दिया गया इन माफियाओं को उनकी देखिए हैं सामने सक्ते सामने या जाएगी पुसमाунत है मेरे पिता जी के भी थी ति कर रही हूं प्यूज्डी बनाए रहेगा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मांग पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है कि मौत है या आप सिर्फ इस लिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है कि रुबिका जी आज बीजेपी के परवक्ता नहीं आए तो देख रहा था कहीं बुलाया था वो नहीं हाए क्यों नहीं आए क्योंकि मूँ छुपा रहे है जवाब नहीं है ना आज में अगर उनके पास सही होता तो आज चोनों के बैठे होते हो उसका जवाब दीजिए नि क्रिष्ण नंच्राइब के बेटेने परिवाड कैस्चता के आदेश नहीं माने आपने क्यों नहीं माने आपने आप सवाल हो गया अब बता दीजे बीजेव परवक्ता क्यों नहीं आए सटा में है ना आप जवाब देंगे तो बीजेपी बताएंगे और बीजेपी बताएगी और बीजेपी से कोई वास्ता नहीं है, लेकिन मैं सरकार से सवाल पूछती रहूंगी, अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं याने जाच के आदेश माने मुलायम सिए सब आप एक सवार पांच बागी तरू क्ता वालें क्यों внहीं हुआ आज नयायक जाच के आधेश दीए कि नहीं प्रकार की तर आप प्रकार हैं। मैं सवाल पूछें, सवाल का जबाब दीजे। सवाल का ज़ाब दीजे हुब भूतनम में सवाल कुछें, te inviати asafuku resolution. आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जाब दीजिए अनुराग जी अनुराग जी बहुत हो गया, मैं आप बर्दाश्ट नहीं करूंगा, इस इस नॉट दनी आप आपको लग रहा है कि आप ड्रामा करते रहेंगे और यह द्रामा मैं बर्दाश्ट करते रहूंगे, मैं आप यह मैं बिल्कुल मत कीजिए, मैं किसी पर्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ, आप बहुत तमीज के दारे में हैकर मुझसे बात कीजिएगा, मैं किसी पर्वक्ता नहीं हूँ, खबर्दार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है, अपने गिरेवान में जाकिए, मैं पहले बता रही हूँ, मैं एक बार बर्दाश करूँगी, दो बार बर्दाश करूँगी, हर बार बर्दाश नहीं करूँगी, आप घटिया अपनी राजनिती अपने पॉकेट में रखिए, मेरे उपर आरोप मत लगाईए, आपके पास कोई अगर प्रूफ है तो सवाब आपको देना पड़ेगा, आपको मेरे सवालों से डर लगता है, इसलिए आप इदार उदर करने लगता है, मैं फिर बता रही हूँ, अनुराग भदोरिया, दिस इस लास्टाइब, वरना कोई बात नहीं, आप मेरे शो में मत आईएगा, लेकिन बार बार मेरे उप अनुराग बदोरिया, मैं आपको लास्ट बोरिया, दो नो maior प्रफॉर्ट भार्तिय जलता पार्टी को नहीं बचारी हूँ, मेरे सवाल कर दीजिया, जैसे में बोलना सुना तो आ मुझे बोलने दीजे, आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाएगे, जो बोलना है, बोलिये मे बार बार टोकेंगे, मुद्दे से भागेंगे, तो मुझे मुझे पर रखना होगा, आज भारती जनता पार्टी आज इसलिए नहीं आई है, क्योंकि मैं भारती जनता पार्टी से पूस्ता, कि पुस्पेंद आदब का इंकाउंटर हुआ था, कहां हुआ था इसी नोइडा म जिम इंस्ट्रेक्टर था वो, उसको गोली लगी, बैट पे लेटा है, पुलिस वाले जिन्होंने मा इंकाउंटर किया था, बाद में हम लोग उन्हाला मचाया है, पुलिस गिर्फतार हुई, एक पुलिस वाला जेल में है, आज भी बैट पे लेटा है, दो बच्चे हैं क्या उसको दिया, क्या मिलाए उसे, पूरा का पूरा परिवार वरबाद हो गया, दूसरा बता दूं, जिसरा पुसपेंदर ए आदब, जहांसी में, जिसका इंकाउंटर हुआ, उसकी पत्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली, पोर्ट ने नियाई कायदेश दिये थे, जहां अधिकार देने का न्याइपालिका का है कोई अन्याइपालिका देगी और सुनिये प्रशासि एक ना अब ने दो बड़े एक्जैम्पल दिये ना मेरे बाकी और महमान दी है अब मैं बयान सुनाना जाती हूं अनुराग जी को स्क्रीन पर रखिएगा सुनिये क्या कह रहे है यह खाकी वर्दी धारक है दोजार पांच में मशीन गन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का यह खुद अपनी जुबानी बोल रहे है चलवाईए शैलेंडरी सिंगी बाइट उस समय मैंने लाइट मशीन गन रि कि नहीं यह गलत है और यह हो इसको जेल जाना होगा लेकिन मुलायम सिंग के सरकार ततकालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो और ने नहीं एक X STF के कर्मी ने जवाब दिया है देखिए जब अपराधियों का आप महिमा लगाते हैं अपराधियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टियां अगर उसका बोड़बैंक की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती हैं तो अपराध का जो है ना है कि यह ऋब ने ता हो जाता है जो आपराधी है हो किसी जाती का वह बहुत बड़ा हिरो हो जाता है कोई धर्म का बहुत बड़ा हिरो जाता है सब्ले हांं पर यह नहीं नहीं मौनों senior of पर दूसरा है कि इस देश में नियाईक विवस्था जो अपना कारिपाली जो प्रसासनीक विवस्था है उसमें कोई भी सवाल खड़ा होता है विश्वसनियता का तो जिस प्रकार के जाच के आदेश दिये गए वो जाच पूरी होनी चाहिए उजैसे यह मांग की गई कि भा यह कोई मतलब यह दोनों दो विशा है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा परादी था यह बिल्कुल सही कह रहे है इस देश के लोगतंत्र में सम्विधान में यह तो हग सब को दिया है ना चाहे वो कितना ही बड़ा दुरदान्द अपरादी क्य यह तो वोट बैंक के लिए ना सती शी तब आप समझ यह रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ही ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटबहिया टाइप करने ही मतलब बड़े-बड़े लीडर अगर ऐसे ट्वीट करन चाहिए दूसरी तरफ हत्या ही मान रहे हैं दिकत दोनों के बीच की है एक्स्ट्रीम पर कर दार एकर dt अगर वह सच है तो सच है दूसरी तरब यह है कि आप यह कह रहे है कि हत्या है तो कैसे आप कहते हैं किस बिना आप कह रहे है नमबर एक पाद सीधी सी बात है कि विश्वसनियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दृष्टी से आप इधर या आप उधर दो इस तरब बिना कोई चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे करते ते यह तो आपरादी क्या है जो अपरादी एक मुक्तार अंसारी एक दुर्दांत अपरादी था इसमें कहीं से कोई सक नहीं है इतनी हर्त्य कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वह एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहे थी पर आपके वारिज भाई अब इसमें सवाल यह है कि अगर कई ऐसे लोगे जो कह रहे थे कि अगर मारना ही था तो सतरा साल इंतजार किया जाता क्या अगर मारना ही था तो अस्पिताल में ले जाकर क्या इलाज करवाया जाता अगर ऐसे हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिज भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है कस्टडी में खतम हो ग इनना लिल्लाह वा इनना इलारजून और हम इस दुक की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए हैं अब एक इत्वाक भी है कि पिछले एक रमजान पहले शाबूदीन साब का हो गया पिछले रमजान में अतीक भाई और उनके भाई का हुआ इस रमजान में जेल से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे के मार दिया जाता है जजस साब ने रिपोर्ट मंगवाई थी आज रिपोर्ट पेश होनी थी आज बगर उनका इंतिकाल हो गया येस्टरडे कल तो ये भी सारी चीज़ों को शंका देता है उनके जारी जो थे उनको कतल कर दिया गया उनका बोलना है कि सद्यांत्र के जर्ये से उनका नेचरल देच जो डॉक्टर लोग दिखा रहें के कार्डिय कर देच से नहीं हुए अब इनसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है तो कहां सेफ रहेगा उत्तर प्रदेश में पिछली मरत अब इनकोरी का रिजल्ड किया गए तो आपको उनको सबको पता चली जाएगा लेकिन एक चीज़ है इतने टम के में में रहे चुका है समविदान की शपत रहे के मेरे रहे हैं उनके साथ इस तरह से अब इनकी किसी की बहुत के ओपर खुशिया मनाना पटाके फोड़ना घर पर कल जो है आतिश बाजी हुई यह कि बीस्व के राख उम्क मेरे चाई बेर जानकारी के मुता पर तो काफी जगह ओकर आथिज बाजी हो रही है लेकिन वह आतिश बाजी उस्याइए मैं सवाल पूछ लेती नोंसे हाँ प्यूजी आतिशबाजी कही जगा हुई है, तो ये तो अभी वक्ति के आजादी है, अगर हर वक्ति को अगर एक आतंगी के रूप में देख रहा है, पुरूंचल का अगर आम जन्मानस, तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं, एक नजरिया कुछ और भी है कि कुछ लोग इनको को दिवता मानते थे एक जरी आई है कि कुछ लोग इनको आतनं की मानते थे अब तो यह तो नजरिये पेड़ी पेड़ी effort करता जो लोग इनसे पेड़ी थे जो लोग इनके सताय हुए थे जो लोगों के इन्हों धर उजारे थे मुझ जैसे परिवारों के उन लोगों ने ये माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी का पल है बगवान ने ऐसा एक दिन दिया बगवान के दर्बार से ये फैसला आया कि हार्ट अटैक सिंग की मृत्ति हुई है तो उन लोगों ने आतिश बाजी की अगर गुनेगार व्यक्ति है तो कोट काईदा प्रशासन है देश काईदे कानून से चलेगा और चलता आ रहा है मगर इस तरह से एक सस्पीशेस रीच से किसी की जान चले गई है किसी की देथ हो गई है परिवार मान कर रहा है एक अरजी उन्हों कोट में लगा ती घेल से के मुझे रुझेहर देके मार दिया जाता है जैल से रिपोर्त तरब किया जाए मगा जाए जाए कोट ने आदेज दिया था जिल प्रसाशन को कि आूंका Universe किया जाए जह आ और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभेसे वह बात कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुख नहीं बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था कर दो हमेशा से इसको ना पसंद करता था कर रहे हैं वह बात यह कोई गुना किया है कानून का को उलंगन किया है किसी की अधिया की है तो कोट नियाएदिश अदालत है जहापर नुका केस भी चलना था वह इस हतियाओं के लिए जेल के अंदर यह कि इस तरह से मार्ना यह कहां का लिया है अरे और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई बेटा चारा काडिये कारेस्ट अरे जिस पर बीती है वो आप जो आरोप लगा रहे हैं वो जांच का विशह है मैं शुबरास्ता से सवाल पूशना चाहरे हूं सर फिर एक ब्रेक लेना होगा उनके खरवाले आरोप लगा रहे हैं जो उनके साथ रोज राप्ता में थे बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है शुबरास्ता जी तो उसमें सुनिये उसमें स्टेट्मेंट ऑफ दक को एक उस जैडवी से बल हो जाएगा तो अमीश्य और मुदी जेल चलेंगे अगर इस कानून के अंदर स्टेट्मेंट को देता है जो पुलीस कस्ट्रेडी में इस सामने अगर 164 के अंदर स्टेट्मेंट हो गया उनको भी कोई कि उसके पखला हुआ है अगर दे दिया तो हो गया कमाना भी बहुत बढ़ा नफ़ना हो जाएगा वारिस बारे ने आप मुझ देखे रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूँ मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि समवैधाने कुरूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता थे क्या उनकी सवी छवी पाक साफ थी इस बात पर अगर हम चर्चा करेंगे त इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमेंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेतरत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पर लगातार चलाया जा रहा है कि फलाना विदवा थी उनकी बिटिया की शादी थी तो मुखतार अंसारी जीने म प्रवक्ता हों समाजवादी पार्टी के समर्थक को या समाजवादी पार्टी का जो वो मुस्लिम तुष्टिकरन अंगल रहा उसको समर्थन करने वाले कुछ और नेता रहे हैं वो इस बात को बिना अलागलपेट नहीं बोलेंगे लेकिन मैं बोल सकती हूं क्योंकि मुझ कोई न कहीं कोई न कोई समीकरण बिगड़ते हैं लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते आस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहे हैं ये बोलने में मुगतार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का चुनाव में जिस तरीके से बात की ये संयम तभी आ सकता है जब आपने सालों से दशकों से उस दंश को जेला हो हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं आज समाजबादी पार्टी के कोई भी नेता हो या एयम से बैठे हुए है वारिस भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अच्छ या ना माने ये हमारे समाज की सचाई है शाब अधीन को लेकर के कहा गया कि एसा हो रहा है कि रोजे में ही ऐसी ऐसा हो जा रहा है अब आप एक नारेटिव अगर सब्सक्राइब करेंगे वारिस भाई तो दूसरा नारेटिव भी दे सकती हूं कि खुदा का नियाए है अल् सब्सक्राइब कर रहे हैं लेकिन जो सच्चाई है उसको स्वीकार करना सीखिए कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी आपके बाई है कोई भी पार्टी हो आपको गुंडे पाल कर आगे बढ़ना आपकी मजबूरी नहीं है मुक्तार अंसारी के डेड़ बॉडी को इस वक्त बांदा से घाजीपूर की तरफ ले जाये जा रहा है कल सुबह उन्हें सुपूर्द खाक किया जाएगा लेकिन कई ऐसी राज़ितिक पार्टिया हैं जो कह रही है कि ये मौत नहीं ये एक हत्या है और इसी पर आज बहस भी की हो रही है के माफिया में क्या वोट दिखता है ये एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए प्यूद मे मंघूद और साथ मौद है और सटीश केसिंग साहब सीनिय जैनलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन प नजर आ रहे हैं अनुराग जी मैंने व्यूवर से वादा किया था कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी पहले मैं चाहती हूँ कि वो राउंड क्लियर हो जाए और अनुराग जी मैं आपका रूप करूंगी ठीक है जहां बात खतम हुई थी मैं चाहती ह पॉबढ़ रहे तक है कहा वे बात बाता हुए और यह रहा मैं यह बता रहा हूं बार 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 की वो खुद बोढ़ रहे थे उन्होंने खुद ने चिट्टी लिकिड़ित जेल से जस्सापको के मुझे स्लो पॉइजन दिया जा रहा है रोज जहर देके मुझे मारने की साजिस्ट की जा रही है उनका बेटा जो दो दिन पहले उनको मिलने गया उसको मिलने नहीं दिया गया उन्होंने कहा कि मेरे वालिद को जहर देके मारा जाता है उनको रोकिए उ अगर कोई गुनेगार है फासी दो लेकिन जेल में अगर आगनी सेफ नहीं है तो सुबराश्तर मुझे बताओ का अगनी सेफ रहेगा तो यूपी के अंदर ही सब हो रहा है तो यूपी के अंदर यूपी जी की जो पॉलिसी है मिट्टी में मिला देंगे तो क्या आप मैं आपकी बात कितरी पेशेंटली सुन रहाता पता है आपको पूरा ध्यान समयन आपके अलफास कुसमा बगर मुझे कहीं नहीं यह लगा आपकी बात सुनकर कि आपको काईदे कानून से ज़्यादा भरोसाई होगी कि बिट्टी दिलाउगाली पॉलिसी की ओपने तो यह जेयरा देके अगर किसी के बाद मशीन गड़ मिले है किसी ने किसी को मार दिया है तो कानू सजा देखा ओाइस बारइस बाइस बाइस नहें कि अच्छिए नहीं ने टियो खया है अब अब मैं चाहते हो हैँ इसका जवाब इसका जवाब इसका जब रहने सुनी नही Someti अपने पिता को खोया, उनकी बात पर वारिस जी ने बिना स्टेटमेंट दिये, मुखतार अंसारी की फैमली पे एक लंबा चोड़ा आख्यान दिया, मैंने इसलिए इनको बीज में रोका, इसलिए नहीं रोका कि ये मेरे तर्कों का जवाब दे रहे थे, दूसरी चीज में को कहना चाहती है, जो लास मेरी सानुबूत है हम और ताहि my Evra Reza लमेंट दियह और झा उसके लिएर्ण धरियन झासए हूं mega इस देमन मेरे ने दिल में उनके लिए भी हम्दर्दी है वह द दिखता नहीं हि Air आपने राजनीटिक मायने होते हैं आप ने खुप रहते हैं इस बात पर चुप रहते हैं इस बात पर लंबा अख्यान देतेहं और किस बात को विट करते हैं सब के राजनीतिक माइने होते हैं आपने कृष्णानंद राय जी पे प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा एक शब्त आपके मुह से निकला आप जेनरलाइज करके बले ही कह दें आपने नहीं कहा उनकी बात पर मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं मुझे समाजबाद आप बहुत क्लिरली बोल रही हूं आज के परिप्रेक्ष में कोई भी लीडर हो कोई भी पार्टी वारेज भाई रूकिये इस तरीके से क्रिमिनलों को प्रश्रे आज तक की राजनीति में मिलता रहा है वो ग्रामर चेंज हो सकता है डिस्कनेक्ट हो गही है शायव वो हम दुबारा हम दुबारा संपर करने कोशिश करेंगे वारेज भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग बदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीति करना नहीं मैं सीधा जब हाँ वही मैं पूछ रहा हूं कि भारते जनता पाटी क्यों राजनीत करती है मैंने गलती से जितन्र आदब की जिए पुस्पेंद्र आदब बोद दिया था नोइडा में जितन्र आदब वाला के सा जितन्र आदब को गोली लगी बैड पे है उसके दो बच्चे परिशाने उनको भी इस्टूडियों में बलाके कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परहसानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक टिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनू के अंदर में क्या गुजरू उसके परिवार के उपर में वो इंकाउं किस तरह से परिवार उजार दिये गए इन परिवार के वारे में कभी बात रही होगी इनके बच्चों के परिवार के बच्चों कहीं बात रही होगी पत्री ने सुसाइट कर लिया एक के बच्चे बरबाद हो गए तो हम यह कहना चाहते हैं कि देश में नियाय देलिक निय ले लीजे, ले लीजे, क्या दिक्कत है उसमें, लीजे ना, मैं तो नियाई के साथ खड़ा हूँ, मैं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ, मैं कि बात पूरी होने दीजे, नहीं कोई वजए नहीं है, आप ले लीजे अगर हम आप भूना तो आप लीजे ना, पहले बात पूरी और जिस तरह कोई एक हटना हुई है, क्या यहाँ पे मुन्ना भजरंगी की नहीं हत्या हुई जेल के अंदर में, क्या जिस तरह से विकास दुवे की नहीं हुई, मैं बोलना चाहता हूँ कि यह आखिर क्यों, बई नियाएक हिरास्ट में है, उसको कोड तक पहुंचाना यह सरकार की होती है, कोड उसको जो भी सजा दे, फासी की सजा दे, जीवन कारवाज दे, कोड की जिम्मेदारी है, लेकिन जब एक जो जेल में बंद है, अपरादी है, और बार बार यह कह रहा है, कि मुझे जहर दिया जा रहा है, तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं होती है तरुन सामने आना, आ कि उसके इंक्वारी करना, उसको प्रोटेक्ट करना, उसको हस्पिटल में इलाज दिलवाना, फिर कोट में प्रोडूस करना, उसे सजा दिलवाना, यही तो सरकार का काम है, तो सरकार यही सरकार के उपर उठ रहा है, तो अस्पिताल में नहीं थे, वो परिवार ये मांग कर रहा था नेहीं मांगने को नहीं परिवार मांग कर रहा था सबस्क् Ga Direct बतुर जेलह के Ihnen और वह चैंनों चावए नहींे पहल केलाएगा Ah जेलों में ऐगर हत्या होने लगे तो जंगल राज आग्या के मजड़ तो पर पर जो हत्याइं हुई है जंगल राज वो नहीं था रहे आप क्या रहे हैं कि जब अध्याई हुए है तो जो नहीं बोलना चाहरा है अजानत तो नहीं है यह आख चला रहे हैं अरे मैंने तो आपको पूरा सुनिया उत्तर प्रदेश में कस्टिडी में जो मौत हुई है ना 2012 से 2017 कितनी ये जानते है 66 है और साल 2017 से 2023 सिक्यावन है आप ये बताईए ना मैं लड़कडा नहीं रही हूँ अपने टाइम को छुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जहांक लीजिए ना और रही बात वहां पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहां पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वो सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस बीद जो सवाल हमने पूछा इंडिया की जनता से के माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77% के कहते हैं वोट बांक के लिए 77% कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गूँज एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूरवानचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहु बली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूरवानचल के सियासत का मरकज बना दिया केंद एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बलकि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सका खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रही ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में समान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवार अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी कैसे बनाम आड़ केस में सजा दो दो मामलों में उम्र कैप और पिछले खरीब 18 साल से सलाकों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुटबा क्या था जो दिखाता ह कि 1996 से घाजीपूर के आसपास के लाकों में मुखतार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साथ साल की अम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुखतार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी कि बांदा से 112 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव समेट विपक्ष के कई नेता 862 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव विपक्ष के कई नेता माफिया की मौत को हत्या बता कर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं ब्यार की राज़ारी पट्टा में पूर्व उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी मुखतार की मौत में साज़िश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र मामलो और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जगड़े में बीमार होने पर नयायलाय ले जाते समय अस्पताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्महत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नयायलाय के नयाय धीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिखा यूपी में गौन व्यवस्ता का शुन निकाल है इस पर उन्होंने समापत किया यूपी बियार की सियासत में माफिया मुक्तार अंसारी की मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाए जा रहे हैं असा दुद्दीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे हैं अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नयाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके के बयान क्या माहौल खराब करने की दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास वहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारूप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गूंज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्च्रि प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्च्रितिक विशलेशक है सतीश केसिंग सहब भी आपको नजर आ रहे हैं जो कि वरश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहाँ पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राय की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदत से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शुरुआत करूंगी लेकिन उससे पहले प्यूश राय क्रिश्णानन राय की बेटे इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं मैं शिरुवात करूं से पहले आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूं यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल यह है कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं वोट बैंक के लिए कानून व्यवस्ता के लिए या पता नहीं यह तीन आपके सामन कि यह हत्या है मौत नहीं है जी रुपिका जी नमस्कार आपके चैनल के माधियम से अपने मुझे बताया कि ऐसे दो लोग है जो इसको मौत की स्टेडी में ला रहे हैं देखे यह निश्यत तोर से एक जाज का विश्य है पोस्वाटम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आ में 2005 में आधरणियो मुलयम सिंञ्याँव जी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरासर ऐसी जाज कराने के लिए benut नंकर दिया था उससमय के तक कालीन मुख्यमंतरी थे आधरीम सिंटम्ही और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी नाइक जाच को देने के लिए तो यह देखिए एक नियत के परिवर्तन पे में बात करता हूँ राजनेतिक दलों के जो नियत रहे हैं 2017 से पूल के सरकारों में जो सरक्षन दिया गया इन माफियाओं को उनकी नियत में क्या बदलाव है और आज के सरकार के नियत में क्या बदलाव है नियाएक जाच के मागों का फरिवार किया, नियाएक जाच दे दी गई, पोस्मार्टम की बात है, पोस्मार्टम की रिपोर्ट अभी जैसे आप लोग बता रहेंगे, कुछ दिर में ही सामने सक्के सामने आज जाएगी, पोस्मार्टम मेरे पिता जी की भी हुई थी, उस समय तो आखिर इस तदीके के राजनीत में दोहरा जो चरित रहे अगर इन माफियाओं पे अगर हम अपने दोहरे चरित को दिखाते रहेंगे तो ऐसे चोटे-मोटे गुंडे बड़े-से-बड़े माफिया बंगते रहें ऑल राइव आपने एक बहुत बड़ा फैक्ट यहाँ देश के सामने रख दिया उसी फाक्स के साथ में डिबेट की शुरुवाद कर रही हूं प्यूजी बनाए रहीएगा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मांग पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है के मौत है या आप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है प्रुबिका जी आज बीजेपी के परवरक्ता नहीं आए, मैं तो देख रहा था कहीं, हुलाया था, तो नहीं आए, क्यों नहीं आए, क्यों कि मुझ छुपा रहे है, जवाब नहीं है ना, अगर उनके पास पर सही होता तो आज चोड़ों के बैठे होते हैं उसका जवाब आपने काम पहले कर दिया है आज मैं पूरी तैयारी के साथ आप आपको आप मुझे ये बताइए मुलायम सिंह यादव ने न्याइक जाज की मांग की थी कृष्णा नंराई के बेते ने परिवाद ने क्यों न्याइक जाज के आदेश नहीं माने आपने आप सवाल हो गया है आप बता दीजे बीज़पी परबगता क्यों नहीं आए सत्ता में है ना मैं सवाल पूछ रहे हूँ मुखतार अंसारी के रिलेटेड आप से सवाल पूछ रहे हूँ आप जवाब देंगे तो स्क्रीन पर रहेंगे और BJP बताएगी वो मैं नहीं बताओं मेरा बीजेपी से कोई वास्ता नहीं है लेकिन मैं सरकार से सवाल पूछती रहूंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाए जांच के आदेश माने मुलाइम सिंग यादम ने हाँ या नामे जवाब दूछे अरे आप एक सवाल पांच बार एक बार पांच बार सवाल मत पूछे आप रिपीट करेंगे नियाए जांच के आदेश दिये कि नहीं ने आप पत्रकार की तरफ पत्रकार है नियाएक जाच के आदेश देने से क्यूं अप लोग कत्राएग और क्या आज आज की तारीzh में नियाएक जाच के आदेश में आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए अनुराग जी इस इनाफ आप बढ़ दाश नहीं करूग नहीं डिस इस नॉट डन नहीं आप आपको लग रहा है तो आप यह आप यह ना ड्रामा करते रहेंगे और यह द्रामा में बढ़ दाश करते रहूंगे मैं आप यह बात कीजिएगा मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ खबरदार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है अपने गिरेवान में जाकिए अपने गिरेवान में जाकिए बेश शर्मी मेरे साथ मत करना अरोराग भदोरिया मैं पहले बता रही हूँ मैं एक बार बरदाश करूँगी दो बार बरदाश करूँगी हर बार बरदाश नहीं करूँगी आप घटिया अपनी राजनिती अपने पॉकेट में रखिए मेरे उपर आरोप मत लगाईए आपके पास कोई अगर प्रूफ है तो मुझे बताईए घटिया आरोप मुझे मत लगाईए मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ मैं सवाल पूछूंगी आपको कमपन होती है तो होती रहे सवाल पूछना मेरा काम है और जवाब आपको देना पड़ेगा आपको मेरे सवालों से डर लगता है इसलिए आप इधार उदर करने लगता है मैं फिर अनुराग भदोरिया इसलिए लास्टाइब वर्ना कोई बात नहीं आप मेरे शो में मत आईएगा लेकिन बार बार मेरे उपर इस तरीके का आरोप मत लगाईएगा मैं बर्दाश नहीं करूंगी आप जिसको जो बोलना कीजिए ना मुझे कोई प्राब्लम नहीं है आप पूछिये मुझे कोई दिक्कत नहीं है मेरी इंटेगरी पर सवाल मत उटाईएगा अनुराग भदोरिया मैं आपको लास्ट वार्निंग दे रही है दूर आप वेस्ट नहीं आप यहां से निकल जाएगे तिवेट से चले जाएगे आप क्यों बचाना चाहती है मैं किसी भारतिय जलता पार्ती को नहीं पचारी हूं मेरे सवाल कर जाब दीजे आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाएगे जो बोलना है बोलिये मेरे उपर मत सवाल उठाएगे आप आरबार टोकेंगे मुद्दे से भागेंगे तो मुझे आज इसलिए नहीं आई है क्योंकि मैं भारतिय जन्ता पार्टी जे पूछता कि पुस्पेंद्यादप का इंकाउंटर हुआ था कहां हुआ था इसी नोईडा में जिम इंस्ट्रेक्टर था वो उसको गोली लगी बैट पे लेटा है पुलिस वाले जिन्नोंने मां इंकाउ इसी में जिसका इंकाउंटर हुआ उसकी पत्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली कोट ने नियाई काईदेश दिये थे जांस के आदेश दिये थे बाद में उसकी पत्नी ने भी आत्मत्या कर ली क्योंकि नियाई नहीं मिला यह उत्तरप्रदेश जिसकी बात करना है आप और सुनिये प्रशासी अब मैंने बयान सुनाना जाती हूं अनुराग जी को स्क्रीन पर रखिएगा सुनिये क्या कह रहे हैं यह खाकी वर्दी धारक है दोजार पांच में मशीन गन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का यह खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाइए शैलेंडरी सिंगी बाइट उस समय मैंने लाइट मशीन गन रिकवर की आज तक उत्तर प्र जाना होगा लेकिन मुलाहिम सेंग के सरकार तत्कालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थी और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया है जब कोई नहीं सुना तो आइजी रेंज जोन जो थे उनका ट्र पर और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद है सतीश जी सुना आपने ये किसी और नहीं ये एक एक्स स्टीएफ के कर्मी ने जवाब दिया है देखिए जब अपरादियों का आप महिमा लगाते हैं अपरादियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टियां सारी पार्टियां अगर उसका भोडबैंक की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती हैं तो अपराद का जो पूरी होनी चाहिए पुझे से मांग की गई कि भाई अब ऐसा था नहीं एक जेल में संद्यहास्पत द्रिष्टी से में स्थिती में मौत हुई है यह उनका कहना मैं नहीं कहता कि हो सकता है वो हाट अटेक से मर गए हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो विशा है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा प्रादी था यह बिल्कुल सही कह रहे है इस देश के लोगतंत्र में संविधान में यह तो हक सब को दिया है ना चाहे वो कितना ही बड़ा दुर्दान प्रादी क्यों ना हो उसके human right को सर्वो पर ही रखा जाना है बिल्कुल यह clarity है लेक समझ यह रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ही ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटबहिया ताइप करने ही मतलब बड़े बड़े लीडर अगर ऐसे ट्वीट करने है इसमें क्या है ने कि लीडर बोथ साइड दोन के बीच किये है एक्स्ट्रीम पर क्यों जा रहे है आप कर से माल लिए कि हार्ट एटैक से मौत हुई ठीक है अगर वो सच है तो सच है दूसरी तरफ यह है कि आप यह कह रहे है कि हत्या है तो कैसे आप कहते हैं किस बिना पर कह रहे हैं नमबर एक बात सीधी सी बात है कि विश्वस नियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दिरिष्टी से आप इधर या आप उधर तो इस तरह बिना कोई चीजों को समझे हुए जाने उसको आप ऐसे करते थे यह तो यह तो यह तो यह नहीं है लेकिन इसके बाद भी यह इंप्वर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वो एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कहरे थी पर भाइस ।ili बाई आप इसमें सवाल यह है कितने जेल में जो है कस्टडी में खतम हो गए अगले दिन खबर बनी किसी को रातो रात पता नहीं चला दफन कर दिये गए रुपीका जी दो तीन चीज़े यहां पर मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले तो इक तारंसारी साब का होना एक दुखत बात है इनना लिल्लाह वे इनना इला रजून और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए है अब एक इत्तिफाक भी है कि पिछले एक रमजान पहले शाबूदीन साब का हो गया पिछले रमजान में अतीक भाई और उनके भाई का हुआ इस रमजान में मुक्तार अंसारी का हुआ ये भी एक इत्तिफाक की बात है बात नमबर दो जो इंपोर्टन बात ये है कि उनके परिवार वालों का ये कहना है कि मुक्तार साब की जो हतिया हुई है उनका कहना है हतिया हुई उनको जहर दिया गया तो ये भी सारी चीजों को शंका देता है। उनके बेटों ने मांग किये, मुक्तारंसारी के बेटे ने मांग किये, के एम्स के डॉक्टर दुआरा उनका पोस्टमाटम किया जाए। उनको शायद यहां के डॉक्टरों पर भुरोसा नहीं था, क्योंके शक्त तो यह है, और हमारे वालिद जो थे उनको कतल कर दिया गया। यह उनका बोलना है कि सद्धियांत्र के जर्ये से उनका नेचरल डेट जो डॉक्टर लोग दिखा रहें के कार्डियक अरश से वह नहीं हुए। अब इनसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है तो कहां सेफ रहेगा उत्तर प् अब इनकोरी बेटी है अब इनकोरी का रिजल्ट क्या आए गए तो आपको उनको सबको पता चली जाएगा लेकिन एक चीज़ है इतने टम के में रहे चुका है समविदान की शपत रहे के मेरे रहे हैं उनके साथ इस तरह से अब इनकी किसी की बहुत के ओपर खुशिया मन पटाके फोड़ना बंपोड़ना यह तो प्रिश राइसाब यह सवाल चाहिद आपसे हैं कि क्रिश्टा रंड राय के घर पर कल जो है आतिश बाजी हुई थी को है आप गिपिज मेरी जानकारी के मुताबिक जो जया हो कि कर रातिश बाजी हो रही है लेकिन वह अत्रण कर पूछ लेतिए उनसे हाँ प्योजी आभाजी कहीं है और यह जगा हुई है सही बात है कल मैं खुछ मौमदाबाद में ता कही लोगों ने ने आतिश बाजी की कई लोगों ने मिठाईया खिलाई है तो ये तो अभी वेक्ति के आजादी है अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है पुरुहांचल का अगर आम जन मानस तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं एक नजरिया कुछ और भी है कि जैसे परिबारों के उन लोगों ने यह माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी का पल है भगवान ने ऐसा एक दिन दिया भगवान के दरबार से यह फैसला आया कि हार्ट अटैक्सिंग के मृति हुए है तो उन लोगों ने आतिश बाजी की अब ये आतिश बाजी ज चलाया था आप लोग ने तो कोई प्रश्ण नहीं किया उसमें से उनके घर पे एक फोर्टी सेवन चली थी ये पुलिस के डियारी में लिखी हुई है देखिये साब अगर गुनेगार व्यक्ति है तो कोट काईदा प्रशासन है देश काईदे कानून से चलेगा और चलता अरश में लुँकर अधार है मगर इस तरह से एक सस्पीशेस रीज से किसी की जान चले गए किसी की देच हो गई आज उनका रिपोर्ट पेश किया जाये जेल आज रिपोर्ट पेश करना वाली थी और करूं का इंतिकाल हो जाता है परिवार का बेटा दो दिन पहले मिलने जाता है उसको मिलने नहीं दिया जाता है ना पहले रुबिका जी मेरा एक मानना है वारिषभाई सुनिये ना फोन टैप हुआ है यह जो विधायक है ना आयोध्या वाले और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसें वह बाद कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वो कृष्णारन राय की मौत का संदेश दे रहे हैं उन को इसको ना पसंद करता था अब वो भी आत्रशाबाजी हुए थी वहां पर यह कानून का को उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियायदिश अदालत है जहापर उनका केस बी चल रहा था वो इसी हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल में उनको इस तरह से मार और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई, नहीं बच पाए, काड ये कह रहे हैं, और जिस पे बीती है, वो आप जो आरोप लगा रहे हैं, वो जाज का विशह है, मैं शुबरास्ता से सवार कुशना चाहरे हैं, फिर एक रेक लेना होगा, और उनके घर वाले आरोप लगा रहे हैं, जो उनके साथ रोज रापता में थे, बिक्तार अंसारी कोशिश की गई आरोप लगाने में क्या है, मैं भी लगा दूँ के मैंने आमिल चाह को सो करोड दी हैं, ये बिल्कुल वैसी वाली बात भी हो रही है, शुबरास्ता जी, तो प्रमिश और मोदी जेल चले जेंगे, अगर इस कानून के अंदर स्टेटमेट को देता है, जो पुलीस कस्टेडी में नीगोट के सामने, अगर वन सिस्टी फोर के अंदर स्टेटमेंट हो गया, उनको भी कोई कि उसके स्टेटमें में पखला हुआ है, अगर दे दिया तो उपर वाले ने बुलाया, बड़ा अच्छा किया, तेकि रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाती हूँ, मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे, इसमें कोई दोराय नहीं है, किसी ने कहा कि समवैधानेक रूप से वो चुनकर क्या है, इसे कोई इंकार नहीं कर रहा, लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता थे, क्या उनकी सवी छवी पाक साफ थी, इस बात पर अगर हम चर्चा करेंगे, तो दो-तीन बातें बहुत सपष्ट हैं, ये मुखतार अंसारी हो, या शहाबुद्दीन हो, ऐसे गुंडों को पालना राजनीतिक पार्टियों के मजबूरी होती है, ठीक है, आज उनका इंतकाल हो गया, इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें, उनके जिस समय वो नेतरत्व कर रहे थे, ये कोई जरूरी नहीं है, ये नेरेटिव सोशल मीडिया पे लगातार जलाया जा रहा है, कि फ उतार अंसारी का बहुत योगदान रहा है, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हों, समाजवादी पार्टी के समर्थक हों, या समाजवादी पार्टी का जो वो मुस्लिम तुष्टिकरन अंगल रहा, उसको समर्थन करने वाले कुछ और नेता रहें, वो इस बात को बिन लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते हैं आस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहे हैं ये बोलने में मुक्तार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का चुनाव लड़ा चुनाव लड़ने के बाद जो जो चीजें से बात की ये संयम तभी आ सकता है जब आपने सालों से दशकों से उस दंश को जेला हो हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं आज समाजवादी पार्टी के कोई भी नेता हूँ या एयमाई से बैठे हुए हैं वारिस भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अची बात होती ना फिर भी कह रही हूँ चाहे वो वारिस भाई हो वो अनुराग जी हो या वो अखिलेश यादव हो वो आज पियूश राय जी के साथ नजर केसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गलती है और इस गलती को लोग माने या ना माने ये हम अगर आपक में आए कर रहे हैं क्या बोलेंगे उसमें अटकले लगाना एक अलग विश है अगर आपको इतना यकीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है अल्ला सुभानोंतला नियाए कर रहा है तो नियाए होने दो ना बतार मेता अपर आले पे छोड़ दो फिर नीशे समाजवादी पार्टि की आपकी पार्टि को इस वक्तार अंसारी के डैड बाडी को इस वक्त बांदा से घाजिपूर की तरफ ले जाए जा रहा है कल सुभे उने सुपर्द रखाक किया जाएगा लेकिन कई यह सी राज़नितिक पार्टिया है कि यह मौत नहीं यह एक हत् और इसी पर आज बहस भी हो रही है कि माफिया में क्या वोट दिखता है ये एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अनुराग बदोरिया हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्री प्रवक्ता मौझूद है AIMIM के राश्री प्रवक्ता पेशे से वकील वारिस पठान हमारे साथ मौझूद है शुबरास्ता जी जो कि राजनितिक विशलेशक हैं हमारे साथ मौझूद है और सतीश केसिंग सहाब सीनियर जॉर्नलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं अनुराग जी मैंने विवर से वादा किया था कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी पहले मैं चाहती हूँ कि वो राउंड क्लियर हो जाए और फिर अनुराग जी मैं आपका रुक करूंगी ठीक है जहां बात खत हुए थी मैं चाहती हूँ महां से शुरू हो शुबरास्ता और वारज भाई ओवारत्ती डीची को मेरे कहने से पुछ आपद्टी थी तो आप ने कहा कि अन्ला कर दिक है जो बिलकुल आप से वहतर जानने हो अला अल्थ है उसने जिसको भी मैं एकिते फाक को चल्टेश को रमज़ान में शाबू-धूदीन साबका, अगले रमज़ान विए रिचया रूख यपकटा, विजुक्टाक विए उसको अन्गे त्याराइक यल रूखैकर, आग बाहांainen एन डियंड जारूजारा हो दो दिन पहले उनको मिलने गया, मिलने नहीं तिया गया उन्होंने कहा कि मेरे वालित को जहर दे के मारा जाता है उनको रोकिए उसे ट्रांसफर करिए दूसरी जगह पर बेजिए कोट ने अज रिपोर्ट पगाया था उस रिपोर्ट के लाकर बहुत हुए तो जूडिशन इंक्वाइरी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए एक इ चैनल पर अगरने सेरि है नहीं है तो सुपराश्तम मुझे बताओ का अगमी सेफ रहेगा तो यूपी के इंदर ही सब और है तो यूपी दर योगीजी की जो पोलिसी है मिट्टी में मिला देंगे निकिकर रो ये मिट्टी में मिला ये कारून के तजरिये से ना जी मैंने आपको तरही भाट किसले आपको शुनकर मात कि अवाट को कायदे कानून से जादे भरोसा ही कि विटि दिला जुना अली पुलिशी के ओप इस हुपृ अगर किसी के बाद मशीनन मिला है किसी ने किसी को मार दिया है तो कानू सजा देगा जब देदेगा इस определ आपका दे zwei constitu मारेस तो को Κा रही हो अर डाइस है वैर ज्बाप मैं जाती हूं इसका जवाब इसका जवाब इसका जवाब ज़ुबर इसका कियो मारते हैंяв अद् They को खोया उनकी बात पर वारिस जी ने बिना स्टेटमेंट दिये मुखतार अंसारी की फैमिली पे एक लंबा चौड़ा आख्यान दिया मैंने इसलिए इनको बीच में रोका इसलिए नहीं रोका कि ये मेरी तर्व मेरे तर्कों का जवाब दे रहे थे दूसरी चीज मैं आपक ज़स ठ्वधान के माया मॽए धिजखे लगए या फटा के फोड़ेगा नेरी बि propor टोक हो फंदые है या इसलिए उनके लи भी आम डर्डी है पर चुप रहते हैं, किस बात पर लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को म्यूट करते हैं, सब के राजनीतिक मायने होते हैं, आपने कृष्णा अनंद राय जी पे, प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा, एक शब्द आपके मुह से निकला, आप जेनरलाइज करके बले ही क कोई भी पार्टी हो, वारिस बाई रुकिये, वारिस बाई रुकिये, इस तरीके से क्रिमिनलों को प्रश्रे आज तक की राजनीती में मिलता रहा है, वो ग्रामर चेंज हो सकता है, कि डिस्कनेक्ट हो गई है शाय वो हम दुबारा हम दुबारा संपर्ट करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग बदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीति करती है वही मैं पूछ रहा हूं क उसके दो बच्चे परेशान हैं उनको भी इस्टूडियों में बुला के कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परेशानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक तिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनों के अंदर में क्या गुजरू उसक पूरा परिवार बरबाद हो गया फिर पुस्पेंद यादव कमे ने बोला जहांसी में जिस तरह से उसका इनकाउंटर हुआ उसके बाद उसकी बीवी ने आत्मत्या कर ली क्या इनके परिवार के बारे में कभी चर्चा नहीं होगी मेरे प्यूस जी के साथ पूरी पालिका है और न्याइब पालिका प्पे हमें सब को विश्वाफ है लेकिन लिए ले लिजे ले लिए क्या दिक्कत है इसमें नहीं के साथ खड़ाओं मैं कहा वहा हूं तो हमने का नियाए पालिका है हमें कहता है कोई भी का लगातार कस्टेवलेट डेथ हो रही है उत्तर प्रदेश के अंदर में जेल में सुरच्चित नहीं आदमी जेल के बाहर सुरच्चित नहीं जिस तरह से बेटियों के साथ एन्याय बड़ा है रोड पे आप देख रहे हो होई है क्या यहां पर मुन्ना बजरंगी के नहीं हत्यावी जेल के अंदर में क्या जिस तरह से विवेक दुवे के नहीं हुई आप पताए विकास दुवे की नहीं हुई मैं बोलना चाहता हूं कि यह आखिर क्यों बई नियाय एक हिरास्ट में है उसको उसको कोड तक कि आखिर फ़र है और बार वार यह कह रहा है कि मुझे जहर दिया जा रहा है तो क्या सरकार की दिया नहीं होती हाज तरूंट सामने आना आकि उसको से से बढ़ जाती है ज्यादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंद है और उस उसको लग रहा है कि मेरे साथ हो रहा है तो पहले उनका इलाज हुआ 14 गंते वह अस्पताल में रहे उसके बाद उनको चुपती मिली फिर वापस उनको अस्पताल में बेजा अरे फिर मांगने को आप निवह सर्वाय तो सामने वाले प परिवार शंका जाहिल सवाहिए और वहात भी जेलों में अगर हत्या होने लगे तो COM रहा पहले जबाब दीजिए रहा याना बिल्कुछ जेलों में अगर हत्या होगी तो जंगल राज कहलाएगा लगातार हो तो फिर आपके टाइम पर जो हत्याई हुई है जंगल राज वो नहीं था आपको आपने बता दू आप चले गए अरे आपके रहे हैं कि जब हत्याई हो र सार 12 से लेकर 2017 कितनी जानते हैं 66 है और साल 2017 से 2023 सिक्यावन है आप यह बताइए ना मैं लड़कडा नहीं रही हूं आपके टाइम पर ज्यादा कस्टोडियल रहे हैं तो इसका मतलब जंगल राज आपके वक्त ज्यादा था ना आकड़े बोलते हैं मेरे पास वक्त नहीं है अपने टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जाक लीजिए ना और रही बात वहाँ पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहाँ पर जानता से के माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77 परसेंट के कहते हैं वोट बैंक के लिए 77 परसेंट कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गुण्ज अब आप सोची ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूरवानचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहुबली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूरवानचल के सियासत का मरकस बना दिया केंड एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बलकि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सका खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रही ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में समान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवार अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिससे ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेड बॉडी को बांदा से गाजी पूर ले जाये जा रहा है वो शक्स का नाम मुक्तार अंसारी पैसट केसे में नाम आज केस में सजा दो दो मामलों में उम्र कैर और पिछले खरीब 18 साल से सलाखों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब अको में मुक्तार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब 60 साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुक्तार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी के बांदा से 112 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव समेट विपक्ष के कई नेता 862 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव विपक्ष के कई नेता माफिया की मौत को हत्या बता कर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं ब्यार की रावजारी पटना में पूर्व उपमुख्यमंतरी तेजस्वी यादव को भी मुख्तार की मौत में साजिश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र मामलो और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जगड़े में बीमार होने पर नियायलाय ले जाते समय अस्पताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्महत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाय के नियाय धीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिखा यूपी में गानून व्यवस्ता का शुन निकाल है इस पर उन्होंने समापत किया यूपी बियार की सियासत में माफिया मुक्तार अंसारी की मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाय जा रहे थे असदुदीन ओवेसी भी पी आप करने की दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास मेहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारूप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गूज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्टि प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्टितिक विश लेशक है सतीश के सिंग सहब भी आपको नजर आ रहे हैं जो कि वरश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राई की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदत से भी इस वक्त आ आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूं यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल यह है कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं वोट बैंड के लिए कानून विवस्ता के लिए या पता नहीं यह तीर आपके सामने आप्शन है वोट करते रहें आखि कि यह हत्या है मौत नहीं है जी रुपिका जी नमस्कार आपके चैनल के माध्यम से आपने मुझे बताया कि ऐसे दो लोग है जो इसको मौत की स्टेडी में ला रहे हैं देखिए यह निश्य तोर से एक जाज का विश्य है पोस्माटम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आ 500 पांच में आतव लाएन सिんだ टी जिस फे उन्होंने सरा सब ऐसी जाच करने के लिए मना कर दिया था मुझे मंतरी जनी मुघार안 अदरानीमी नम लाएन से मैं लोग और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी झाज को देने के लिए तो यह देखिए एक झेक झढ़िए के सरुकारों से सामने सप्राच थी होई ती व्याय आख उरिए जेए सामने स्क्राच जाएगी पोस्मार्टम मेरे पिता जी की भी हुई थी, उस समय हम लोगों ने नियाएक जाज के लिए मागा, नहीं दिया गया, उस समय हम लोगों ने CVI जाज के लिए मागा, नहीं दिया गया, तो आखिर इस तद्रीके के राजनीत में दोहरा जो चरित रहे, अगर इन माफियाओं प साथ में डिबेट की शिरुवात कर रही हूं प्यूजी बनाए रहे येगा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मांग पूरी कर दी गई कि एक माफिया की हत्या है कि मौत है या आप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है कि रुबिका जी आज बीजेपी के परवक्ता नहीं आए ना देख रहा था कहीं बुलाया था वो नहीं हाए क्यों नहीं आए क्यों कि मूँ छुपा रहे है जवाब नहीं है ना आज में राजनीति नहीं कर दिए हो ना जो सवाल आप से बैठे हो उसका जवाब दीजिए ने आज मैं पूरी तोकने लगें मैं टोकूंगे आपको आप मुझे ये बताएए मुलायाइप सिंह यादव ने न्याइक जाज की मांगी थी कृष्णा नंगराई के बेते ने परिवाद ने क्यों नहीं माने आपने क्यों नहीं माने आपने आप मान आप आप सवाल हो गया आप बता दिजे बीजकी पर रवक्ता क्यों नहीं आए सकता में ना अब Shivini में बताने से लेजव ता में ने सरकार से सवाल पूछ से वाओंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाएक जाच के आदेश माने मुलाइम सिंग यादव ने हाँ या ना में जवाब दीजिए अरे आप एक सवाल पांच वा एक बार पांच बार सवाल मत पूछे आप रिपीट करेंगे मैं भी रिपीट करूंगे रिपीट कर रहे हैं ना क्यों नियाएक जाच के आदेश दिये के नहीं आप पत्रकार की तरफ आप पत्रकार हैं जो बीजेपी आज आए नहीं है अनुराग बदोरिया एक सवाल पूछें सवाल का जवाब दीजे बेशर्मी मत कीजे बेशर्मी मत कीजे सवाल का जवाब दीजे नियाएक जाच के आदेश देने से क्यों आप लोग कत्राएं और क्या आज की तारीक में नियाएक जाच के आदेश दिये गए के नहीं दिय आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए अनुराग जी इस इनाफ आप अनुराग जी यह बहुत हो गया मैं बर्दाश नहीं करूगा नहीं डिस इस नॉट डन नहीं आप आपको लग रहा है तो आप यह आप यह द्रामा करते रहेंगे और यह द्रामा में मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ खबरदार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है अपने गिरेवान में जाकिए अपने गिरेवान में जाकिए बेश शर्मी मेरे साथ मत करना अरोराग भदोरिया मैं पहले बता रही हूं मैं एक बार बर्दाश करूंगी दो बार बर्दाश करूंगी हर बार बर्दाश नहीं करूंगी आप घटिया अपनी राजनिति अपने पॉकेट में रखिए मेरे उपर आरोप मत लगाईए आपके पास कोई अगर प्रूफ है तो मुझे बताईए घटिया आरोप मुछ पर मत लगाईए मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूं मैं सवाल पूछूंगी आपको कमपन होती है तो होती रहे सवाल पूछना मेरा काम है और जवाब आपको देना पड़ेगा आपको मेरे सवालों से डर लगता है इसलिए आप इधार उदर करने लगते हैं फिर बता रही हो अनुराग आप बिजेए ना मुझे कोई प्राबलम नहीं है आप बीजेपी से पूछिये मुझे कोई दिक्कत नहीं है मेरी इंटेगरी पर सवाल मात उटाई ये का अनुराग भदोरिया मैं आपको लास्ट वार्निंग दे रही हूं दो नाट प्र इंटेटी अनुराग बदोरिया क्ला आपो班 अगर नहीं तो फिर आप यहां से लेकल जाए और जाए तो आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाईंगे तो आप मेरे उपर मत चाहिएगा अपर उड़ी आप आरबस तो के अपुए खाने मुद्दे शेवागें को बिजेए वागया तो मुझे मुझे पर आपना आज भारत समंदयाद पा कई इंकाउंटर हुआ था काहा हुआ था इसी नोइडा में जिम इंस्ट्रेक्टर था वो उसको गोली लगी बैट पर लेटा है फुलिस वाले जिन्होंने माँk काउंटर किया था बाद में हम लोग उटने हल्ला मचा है पुलिस घृफतार हुई एक पुलिस वाला जेल में है आज भी बैट पे लेटा है दो बच्चे हैं उसके क्या उसको दिया क्या मिला उससे पुरा का पुरा परिवार बरबाद हो गया दूसरा बता दूँ जिसे पुस्पेंद्र यादब जहांसी में जिसका इंकाउंटर हु त्रबाद detiva उसकी पत्नी ने बाद में इत्र हकर लिए आप हांत्या कर लिए ग्रेवनु परिवार ब lieberius की पत्नी ने आत्मात्या कर लिए टाए ये है उत्तर प्रदेश चिसकी बात करना हैं आप हाज मुपतर अंसारी की बात हो रही है मुपतर ऑन साय की फैमिली ली ग क आप में एक बयान सुनाना जाती हूं अनुराग जी को स्क्रीन पर रखिएगा सुनिए क्या कह रहे हैं यह खाकी वर्दी धारक है दोजार पांच में मशीन गन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का यह खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाइए शैलेंडरी सिंकी बाइट उस समय मैंने लाइट मशीन गन रिकवर की आज तक उत्तर जेल जाना होगा लेकिन मुलायम सिंग के सरकार ततकालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो आईजी रेंज जोन जो थे उनका ट्र पर और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद है सतीश जी सुना आपने ये किसी और नहीं ये एक स्टीएफ के कर्मी ने जवाब दिया देखिए जब अपराधियों का आप महिमा लगाते हैं अपराधियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टियां सारी पार्टियां अगर उसका बोडबैंक की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती है तो अपराध का जो है ना आप अपने ढंग से उसका एक ब्याख कि प्र्वासलित दे रहां कि इस देस् disgrace में नियाईड व्यवस्ता जो अपना कार्पालिक में जो प्रशाशनीक व्यवस्ता हैं। कोई भी सवाल खड़ा होता है तो जिस प्रकार के जांच के आदेश दिये गए वह जांच पूरी होनी चाहिए पूझे से यह मांग की गई कि भाई अब ऐसा था नहीं एक जेल में संदहास्पत द्रिष्टी से में स्थिती में मौत हुई है यह उनका कहना मैं नहीं कहता कि हो सकता है वो हाट अटेक से मर गया हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो विशा है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा प्रादी था यह बिल्कुल सही कह रहे है इस देश के लोकतंत्र में सम्विधान में यह तो हक सब को दिया है ना चाहिए वो कि आदेश तक नहीं आते हैं आपने यह माल लिया कि यह तो हत्या है और यह तो वोट बैंक के लिए ना सतीशी वो भी तब आप समझे रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ही ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटब दृस्ति यह तो आप कैसी बतात कि विशा नियता में उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंक की दिरिश्टी से आप इदर या आप उधर दूसी तरब बिना कोई चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे करते थे यह तो आपरादी क्या है जो आपरादी एक बुक्तार अंसारी एक दुर्दांत अपरादी था इसमें कहीं से कोई सक नहीं है इतनी हर्त्याओं अब्धेश राय खृष्णा के भीतर हुई है उनके किन्न कित का आरोप तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप यह तहसे यह कि अगर जाना चाह कर्ण जाता अगर ऐसी हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिस भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है कस्टडी में खतम हो गया अगले दिन खबर बनी किसी को रातो रात पता नहीं चला दफन कर दिये गए रुपीका जी दो तीन चीज़े यहां पर मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले तो एक कि अक्तार अन्सारी साब का होना एक दुखत बात है इन्ना लिल्लाह वे इन्ना इल्लाह रजून और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए हैं अब ए परिवार वालों का ये कहना है कि मुक्तार साब की जो हतिया हुए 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 उनको जहर दिया गया मुक्तार अन्सारी ने खुद ने जेल से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे के मार दिया जाता है जजस साब ने रिपोर्ट मंग किया जाए उनको शायद यहां के डॉक्टर भुरोसा नहीं था क्योंके शक्त तो यह है और उनकी गुलकुल यही दे कि हमारे वालिज जो थे उनको कतल कर दिया गया उनका यहीं का बोलना है कि सद्धियांत्र के जर्ये से उनका नेचरल देच जो डॉक्टर लोग दिखा रह करा है मार दिये अब मुक्तार अंसारी जो जेल में उसकी इस तरह से एक स्पीशियस रिट के अंदर हुई है यह तो सब बोल रहे है अब इंक्वाइरी बैटिये अब इंक्वारी का रिजल्ट क्या आए गए तो आपको सब को पता चली जाएगा लेकिन एक चीज़ है इतन आप अधिश्बाजी हुई थी जानकारी के मुताबिक जाएगा तो काफी जगाओंके पर आप अधिश्बाजी हो रही है लेकिन वह आतिश्बाजी इसले विए उनके घर पी हुए यह सवाल पूछ लेती नो उन से प्योजी आप इस बात है कल मैं खुड मुम्दा बाद म अधिश्बाजी की है काई लोगों ने मिठाईया खिलाई है तो यह तो अभी वेक्ति के आजादी है अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है पुरहांचल का अगर आम जन मानस तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं एक नजरिया कुछ और भी है कि कुछ लोग इनको देवता मानते थे एक नजरिया यह है कि कुछ लोग इनको आतंकी मानते थे अब तो यह तो नजरिये पेडिपेंड करता है जो लोग इनसे पेडी थे जो लोग इनके सताय हुए थे जो लोगों के इन्होंने धर उजाड़े थे मुझ जब परिबारों के उन लोगों ने ये माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी का पल है भगवान ने ऐसा एक दिन दिया भगवान के दर्बार से ये फैसला आया कि हार्ट इटैक्सिंग के मृति हुई है तो उन लोगों ने आतिश बाजी की अब ये आतिश बाजी जलत हैं सही हैं ये हमारे आपके नजर हो सकते हैं पर हम उनको जा कि ये क्यों कहें कि आप आतिश बाजी मत करिए जब मेरे पिदाजी के हत्या हुई थी तो इन्हों ने अपके घर से एक फोटी सेवन चलाया था आप लोग नो तो कोई प्रशन नहीं किया उस समयंसे उनके घर एक फोटी सेवन चली थी ये पुलिस के डारी में लिखी हुई है देखिये साब अगर गुनेगार व्यक्ति है तो कोट काईदा प्रशासन है देश काईदे कानून से चलेगा और चलता आ रहा है मगर इस तरह से एक सस्पीशेस रीच से किसी की जान चले गई है किसी की दे हो गई है परिवार मांग कर रहा है एक अरजी उन्होंने कोट टक में लगाई ती जेल से के मुझे रोज जहर दे के मार दिया जाता है जेल से रिपोर्ट तरफ किया जाए मगाया जाए कोट ने आदेज दिया था जिल प्रशाशन को कि आज उनका रिपोर्ट पेश किया ज एक परिवार का बेटा तो यहां भी बैठा है न वह कह रहे हैं उनके आपको आज दर्द हो रहा है वारिजबाई आज आपको दर्द हो रहा है क्यों पताके पूटे आप इसवाजी हुए सुनिये उन्नेस साल पहले वारिजबाई सुनिये ना फोन टैप हुआ है यह जो विधायक है ना आयोध्या वाले और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसें वह बात कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वह कृष्णारंद राय की मौत का शैद जो है संदेश दे रहे हैं उनको और मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुखनी बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था मैं तो हमेशा से इसको ना पसंद करता था अब वह भी आतिस बाजी हुई थी वहां पर भी है कि अगर उनने कोई गुना किया है कानून का कोई उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियायदिश अदालत है जहापर उनका केस भी चल रहा था वह इस हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल में उनको इस तरह से मारना यह कहां का लिया है और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई सब्सक्राइब काड़िये करें जिस पर बीती है वह आप जो आरोप लगा रहे हैं और उनके साथ रोज राप्ता में थे यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है तो उसमें सुनिये उसमें स्टेट्मेंट ऑफ दक को एक उस जडवी से बल हो जाएगा तो पॉमिश्य और मुदी जेल चले जेंगे अगर इस कानून के अंदर स्टेट्मेंट को देता है जो पुलीस कस्ट्रेडी में इस सामने अगर 164 के अंदर स्टेट्मेंट हो गया उनको भी को एक उसके पखला हो आगा अगर देदिया तो हो गया कमाना भी बहुत बदा रफन किया तेकि रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाती हूँ मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि संवैधाने कुरूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता थे क्या उनकी सवी छवी पाक साफ थी इस बात पर अगर हम चर्चा करेंगे तो दो तीन बातें बहुत सपश्ट हैं ये मुखतार अंसारी हो या शहाबुद्दीन हो ऐसे गुंडों को पालना राजनीतिक पार्टियों के मजबूरी होती है ठीक है आज उनका इंतका हो गया इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेत्रत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पर लगातार जलाया जा रहा है कि फलाना विद्वा थी उनकी बिटिया की शादी थी तो मुखतार अंसा का बहुत योगदान रहा है समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हूं समाजवादी पार्टी के समर्थक हूं या समाजवादी पार्टी का जो वो मुस्लिम तुष्टिकरन अंगल रहा उसको समर्थन करने वाले कुछ और नेता रहें वो इस बात को बिना लागलपेट नह कि बोलने के बाद कहीं न कहीं कोई न कोई समीकरण भी घड़ते हैं लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते आस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहे हैं ये बोलने में मुक्तार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का च जुनाव लड़ने के बाद जो जो चीजें हुई उनके फ्रेतर में एक तरह से वो एरिया ही एक तरह से वो गैंग का एरिया ही माना जाता था हम इसे इंकार कैसे कर सकते हैं यहां पर प्यूश जी बैठे हैं उन्होंने बहुत सईयत भाशा में जिस तरीके से बात की यह भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अच्छी बात होती है ना फिर भी कह रही हूं चाहे वो वारिस भाई हो वो अनुराग जी हो या वो अखिलेश यादव हो वो आज पियूश राय जी के साथ नजर केसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गल आप नयाय कर रहे हैं कि क्या बोलेंगे उसमें अटकले लगाना एक अलग विश्य है अगर आपको इतना यकीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है अल्ला सुभानोंतला नयाय कर रहा है तो नयाय होने दो ना बतौर मेता आप एक दूसरे के उपर खुब कीजिए उससे मेरा देना नहीं है लेकिन जो सचाई है उसको सुविकार करना सीखिए कोई जरूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी को यह आपकी पार्टी है को इस वक्तार बांदा से घाजीपूर की तरफ ले जाय जा रहा है कल सुबह उन्हें सुपूर देखाक किया जाएगा लेकिन कई ऐसी राज़नितिक पार्टी हैं जो कह रही है कि यह मौत नहीं यह एक हत्या है और इसी पर आज बहस भी हो रही है कि माफिया में क्या वोट दिखता है यह एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अनुराग भदोरिया हमारे साथ समाजवादी पार्टी के र प्रवक्ता पेशे से वकील वारिस पठान हमारे साथ मौजूद है शुबरास्ता जी जो कि राज़नितिक विशलेशक है हमारे साथ मौजूद है और सतीश केसिंग सहाब सीनियर जॉनलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं अनुराग जी मैंने व्यूवर स से वादा किया था कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी पहले मैं चाहती हूं कि वो राउंड क्लियर हो जाए और पिर अनुराग जी मैं आपका रूख करूंगी ठीक है जहां बात खतम हुई थी मैं चाहती हूं सिरू हो शुबरास्ता और वार volont दी यू है वारिस्टी को मिरी कहने से कुछ जैशा शुग्रास्टर। इस रमजान में इनका हुआ और मैं ये बता रहा हूँ बार बार के वो खुद बोर रहे थे उन्होंने खुद ने चिट्टी लिखी दी जेल से जजसाब को के मुझे स्लो पॉईजन दिया जा रहा है रोज जहर देके मुझे मारने की साजिस की जा रही है उनका बेटा जो दो इंक्वाइरी होनी चाहिए एक एक अगर कोई घुने कर रहे है था दो लेकिन प्लापिस नहीं है तो शुपरास्तर मुझे बताओ का अग्नी सेफ रहे गा यूपी के इनर ही सब हो रहा है तो युपी ज़ी की जो पॉलिसी है प्रिचि मिला देंगे तो क्या आप सोच दो क बात कितरी पेशनली सुन रहाता पता है आपको पूरा ध्यान समयना आपके गल्फास कुस्तुमा बगर मुझे गई ने लगा आपकी बात सुनकर के आपको काईदे कानुन कि कि बगर मुझे इसलिए कि अजिल लगा कर दानी डिलवा गुर मुझे एक इसलिए पर आपको किसी के बाद मुझे ने किसी को मार दिया है तो कारूव सजा देगा है जलें आपिज भाई जो यंशेंटे को मार देंगा का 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 इनसाफ है कि बारे 카 आप मैं जाती हु इसका इसका जवाब श्राइब पूर टूक बोलू ना तो मैं पुलिटिकल कम्यूनिकेशन सी देखती हूँ और आप किस बात पर चुप रहते हैं, किस बात पर लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को म्यूट करते हैं, सब के राजनीतिक मायने होते हैं आपने कृष्णानंद राय जी पे प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा एक शब्द आपके मुझस ने निकला आप जेनरलाइज करके बले ही कह दे आपने नहीं कहा उनकी बात पर मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं मुझे समाजवा को प्रश्रे आज तक की राजनीति में मिलता रहा है वो ग्रामर चेंज हो सकता है डिस्कनेक्ट हो गही है शैवो हम दुबारा हम दुबारा संपर करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग बदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीति करते हैं वही मैं पूछ रहा हूं कि भ कि दो बच्चे परेशान हैं उनको भी इस्टूडियों में बुला के कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परेशानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक तिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनों के अंदर में क्या गुजरू उसके प पुरी सेंपथी है यह भी तो परिवार है इस परिवार पर कभी बात होगी कि नहीं होगी किस तरह से परिवार उजार दिये गए इन परिवार के वारे में कभी बात रहे होगी इनके परिवार के बच्चे वारे में कभी बात रहे होगी पत्री ने सुसाइट कर लिया एक क बच्चे बरबाद हो गए, तो हम यह कहना चाहते हैं, कि इंदेश में न्याय देलिक नियाय पालिका है, और नियाय पालिका पर हमें सब को विश्वास है, लेकिन लगातार, लगातार, उस्ट प्रिदियर ठाथ, क्यों हो रहे हैं यह बड़ा सवाल है, आपने यह बड़ा साथ खड़ा हूं मैं कह रहा हूं मैं इसकी बात पूरी हो नहीं कोई वजय नहीं है आप ले लिजिए अगर हम आप भूना तो आप लीजिए ना पहले बात पूरी है तो हमने का नियाई पालिका है हमें कहता है कोई भी लगातार कस्ट्रोड डेथ हो रही है उत्तर कि नहीं हत्यावी जेल के अंदर में क्या जिस तरह से विकास दूबे की नहीं हुई मैं बोलना चाहता हूं कि यह आखिर क्यों बई नियायक हिरास्त में है उसको उसको कोट तक पहुंचाना यह जिम्मेदारी सरकार की होती है कोट उसको जो भी सजा दे पासी की सजा दे ज देकि जब एक जो जेल में बंद है अपनाती है और बार बार यह कह रहा है कि मुझे जहर दिया जा रहा है तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं होती तौन सामने आना आख उसको प्रिटेक्ट करना उसको हास्पीटल में बलां और पिर कोर्ड में मैं प्रूज करना उसे पर यही सवाल यही सरकार के उपर उठ रहा है तो अस्पताल में नहीं थे वो इलाज नहीं हो रहा है ने ने कब हुआ कब कितने दिनों से मांग हो रही है कुछ चिठी कोट में लगाई गई है तो यह प्रशासन की जिम्मेदारी पहले से बढ़ जाती है ज्यादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंध है और उस उसको लग रहा है कि मेरे साथ है अन्या है हो रहा है तो सरकार को ज्यादा एक्टिव होना चाहिए ना पहले उनका इलाज हुआ 14 गंते वह अस्पताल में रहे उसके बाद उनको चुपती मिली फिर वापस उनको अस्पताल में बेज बार-वार पर-वार शंका जाहिर कर राता इसले सवाल उट रहा है और भाद करो एऊ से सवाल उट रहा है तो आप यह graveec और चुंऐ समंद लिजी हुए ना पहले जवाब दीजियंगत लगातार अरुए결 पर आपके टाइम पर जो हत्याई हुई है जंगल राज वो नहीं था अरे आपको पूरा सुन लिया उत्तर प्रदेश में जो मौत हुई है आपने टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जहाक लीजिये ना और रही बात वहाँ पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिये हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहां पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वो सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस भी जो सवाल हमने पूछा इंडिया की जनता से के माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77% के कहते हैं वोट बांक के लिए 77% कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहिए गुण्श अब आप सोचिए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूरवाल चल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहु बली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूरवांचल के सियासत का मरकस बना दिया केहने एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बलकि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकता खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रगदी ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में सम्मान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवार अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेड बॉडी को बांदा से गाजी पुर ले जाए जा रहा है वो श्क्तार अंसारी। 65 केसे में नाम, 8 केस में सजा, 2-2 मामलों में उम्र कैड और पिछले खरीब 18 साल से सलाकों के पीछे। यही असली पहचान मुगतार अंसारी। लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है। सियासत देखती है कि मुखतार अंसारी का रुटबा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से गाजीपूर के आसपास के इलाकों में मुखतार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साट साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुखतार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी कि बांदा से 112 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव समेट विपक्ष के कई नेता पटना में पूर्व उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी मुखतार की मौत में साजिश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी कि उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी ग सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुखतार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्ट से खाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जगड़े में बीमार होने पड़ नयायलाय ले जाते समय अस्पिताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्म हत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संद मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाए जा रहे थे असदुदीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएग गूज और हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राय की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदद से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शुरुआत करूंगी लेकिन उ काफिया की मौत पर मातम क्यों वोट बैंड के लिए कानून विवस्ता के लिए या पता ने यह तीन आपके सामने आप्शन है वोट करते रहें आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णान राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहल आपके चैनल के मादयम से अपने मुझे बताय कि ऐसे दो लोग है जो इसको मौत की स्टेडी में ला रहे हैं देखे यह निश्यत तोर से एक जाज का विशह है पोस्मार्टम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आही जाएगी जाएगी और जह तर मेरा मानना है कि ऐसे ही ए हम लोगों ने 2005 में आधरनिय मुलायम सीम यादोजी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरासर ऐसी जाज कराने के लिए मना कर दिया था उस समय के तकालीन मुख्यमंतरी थे अधरनिय मुलायम सीम यादोजी और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी नाइक जाज को देने के तो यह देखिए एक नियत के परिवर्तन पर मैं बात करता हूं जो नियत रहे हैं 2017 से पूल के सरकारों में जो सर्रक्षन दिया गया इन माफियाओं को उनकी नियत में क्या पदलाव है और आज के सरकार के नियत में क्या बदलाव है नियाएक जाँच के मागों का परिवार किया, नियाएक जाँच दे दी गई, पोस्माटम की बात है, पोस्माटम की रिपोर्ट अभी जैसे आप लोग बता रहेंगे कुछ दिर में ही सामने सक्के सामने आग जाएगी, पोस्माटम मेरे पिता जी की भी हुई थी, उस समय हम नियाएक जाँच के लिए मागा, नहीं दिया गया, उस समय हम दोगोंने CVI जाँच के लिए मागा, नहीं दिया गया, तो आखिर इस तद्रीके के राजनीत में दोहरा जो चरित रहे, अगर इन माफियाओं पर हम अपने दोहरे चरित को दिखाते रहेंगे, तो ऐसे चोट मुटे मुटे गुंडे बड़े से बड़े माफिया बंते रहें आपने एक बहुत बड़ा फैक्ट यहां पर देश के सामने रख दिया उसी फैक्स के साथ में डिबेट की शिरुवात कर रही हूं प्यूजी बनाए रहिएगा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मा पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है के मौत है यह आप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है जवाब नहीं है ना आज में राजनीती नहीं कर दिया है आज मैं पूरी तयारी के साथ आई कुछ नहीं माने आपने क्यों नहीं माने आपने अब आप माफं हो गया अब बता दिजे बीजैश के रिलेटेडि आप से सवाल पूच रहे हूं आप जवाब देंगे तो स्क्रीन पर रहेंगे और बीजेपी बताएगी को मैं नहीं बताओंगा मेरा बीजेपी से कोई वास्ता नहीं है लेकिन मैं सरकार से सवाल पूछती रहूंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाए जांच के आदेश माने मुलायम सिंग याद क्यों कि हम सत्ता में हम सत्ताओं से सवाल पूछेंगे सत्त को जवाब देना ओगा मैं करता नीयाद है उन्याज में complete करिया नियाज नृटकार चुछिए उन जी इस बेच्चा इन सवाल का जवाथी जो गशित जवाल का जवरु नहीं है और अनुराग बादो है कि अपने परवक्ता नहीं बोड़ा जाच के आधेश देने से क्यों आप लोग कत्र आए और क्या आज की तारीक में नियाएक जाच के आधेश दिये गए के नहीं दिये गए आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए, अनुराग जी, इस इनाफ, आप अनुराग जी बहुत हो गया, मैं आप बर्दाश नहीं करूँगे, इस इस नोट दन, आप आपको लग रहा है कि लाइटी आप ये ड्रामा करते रहेंगे, और ये ड्रामा मैं बर्दाश क कि प्रवक्ता नहीं हूँ, अपरदार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है, अपने गिरेवाल में जाकिये, अपने गिरेवाल में जाकिये, बेश शर्मी मेरे साथ मत करना आरोराग भदोरिया, मैं पहले बता रही हूँ, मैं एक बार बर्दाश करूँग आपको कमपन होती है, तो होती रहे, सवाल पूछना मेरा काम है, और जवाब आपको देना पड़ेगा, आपको मेरे सवालों से डर लगता है, इसी लिए आप इधार उदर करने लगता है, मैं फिर बता रही हूँ, अनुराग भदोरिया, इस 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 लास टाइब, वरना को कुछिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरी इंटेगरी पर सवाल मत उटाईएगा, अनुराग भदोरिया, मैं आपको लास्ट वारिंग दे रही हूँ, दू ना प्टेटी, Mr. Anurag भदोरिया, I am telling you, calm down and answer all my questions, और अगर नहीं, तो फिर आप यहां से निकल जाएगे, दि मैं पर मत सवाल उठाईएगा, आप आरबार टोकेंगे, मुद्दे से भागेंगे, तो मुझे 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 पर रखना होगा, आप नहीं जवाब दे रहा हूँ, जवाब दे दिया है, आप लिए आप बोलने तो दिजे, आप तो हो गया ना, अब आपने चिला लिया, पूछता कि पुष्पेंद्यादब का इंकाउंटर हुआ था, कहां हुआ था इसी नोईडा में, जिम इंस्ट्रेक्टर था वो, उसको गोली लगी, बैट पे लेटा है, पुलिस वाले जिन्नोंने मा इंकाउंटर किया था, बाद में हम लोग उने हल्ला मचाया है, पुलि पुलिए जांस काईश दिये थे, बाद में उसकी पत्निय नहीं भी आतमत्या कर ली क्योंकि न्याए नहीं मिला, यह उत्रप्रदेश, जिसकी बात करना है आप, आज मुक्तार अंसारी की बात हो रही है, मुक्तार अंसारी की फैमिली ने, क्योंकि देस समिधाओ अनुराग जी सुने, अनुराग जी सुने, आपने दो बड़े एक्साम्पल दिये ना, मैंने सुने या मेरे बाकी और महमान दी है, आप मैं बयान सुनाना जाती हूँ, अनुराग जी को स्क्रीन पर अखिएगा, सुनिए क्या कह रहे हैंगे, यह खाकी वर्दी धारक है, दोजार पांच में मशीन गन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था, आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का, यह खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं, चलवाईए, शैलेंडरी, सिंगी, बाइट, उस समय मैंने लाइट मशीन गन रिकवर की, आज तक लेकिन मुलायम सिंग के सरकार ततकाली इन अलपमत के सरकार थी, किसी भी कीमत पे इसको बचाना चाहते थे, और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया, अधिकारियों प्रेशर बनाया, जब कोई नहीं सुना तो आईजी जोन जो थे उनका ट्रांसपर, डिईज स्टीएफ के कर्मी ने जवाब दिया है। वह भी नेता हो जाता है, जो अपराधी है, किसी जाती का वह बहुत बड़ा हीरो हो जाता है, कोई धर्म का बहुत बड़ा हीरो हो जाता है, सवाल यहां पर यह नहीं है, रुबिका जी, सवाल यहां पर दूसरा है, कि इस देश में नियाईक व्यवस्था, जो अपना कारि विवस्ता है उसमें कोई भी सवाल खड़ा होता है विश्वसनियता का तो जिस प्रकार के जांच के आदेश दिये गए वो जांच पूरी होनी चाहिए पूझे से मांग की गई कि भाई अब ऐसा था नहीं है जेल में संदहासपद द्रिश्टी से में स्थिती में मौत हुई ह यह उनका कहना मैंने कहता कि हो सकता है वो हाट अटेक से मर गए हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो विश्य है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा प्रादी था यह बिल्कुल सही कह रहे है इस देश के लोगतंत्र में सम्विधान में यह तो तक तो जांच नहीं हुई है जांच के आदेश तक नहीं आते हैं आपने यह माल लिया कि यह तो हत्या है और यह तो वोट बैंक के लिए ना सतीशी वह भी तब आप समझे रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ही करने और कोई ऐसा चुटबहिया ताइप का नहीं मतलब बड़े बड़े लीडर अगर ऐसे पीड़ का इसमें क्या है ने कि लीडर बोट साइड दोनों तरफ के लोग एक तरह बहुत खुशी मनाई जा रही है कि एजिव नहीं उनका इदम नेटरल ही मौत था इसलिए वो म आप यह कह रहे हैं कि हत्या है तो कैसे आप कहते हैं किस बिना पर कह रहे हैं नमबर एक बाद सीधी सी बात है कि विशोस नियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दृष्टी से आप इधर या आप उधर दूसी तरफ बिना कोई इस चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे करते थे यह तो अपरादी क्या है जो अपरादी एक बुक्तार अंसारी एक दुर्दांत अपरादी था इसमें कहीं से कोई सक नहीं है इतनी हर्त्याओं अब्धेश राय खृष्णा नंद्राय पता नहीं क्या-क्या अपसर तब सर सब है लेकिन इसके बाद भी यह इंपोर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वो एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन एन कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहे थी पर अल्राइट ओके वारिस भाई अब इसमें सवाल यह है कि अगर कई ऐसे लोगे जो कह रहे थे कि अगर मारना ही था तो 17 साल इंतजार किया जाता क्या अगर मारना ही था तो अस्पिताल में ले जाकर क्या इलाज करवाया जाता अगर ऐसी हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिस भाई बताना चाहूँगा, सबसे पहले तो एक कि अक्तार अन्सारी साथ का होना एक दुखत बात है, इन्ना लिल्लाह वे इन्ना इल्लाह रजून, और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए हैं, अब एक इत्फाक भी है कि पिछले एक रमजान अतीक भाई और उनके भाई का हुआ, इस रमजान में मुक्तार अन्सारी का हुआ, ये भी एक इत्फाक की बात है, बात नमबर दू जो इंपॉर्टन बात ये है, कि उनके परिवार वालों का ये कहना है, कि मुक्तार साथ की जो हतिया हुई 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 ह अगर उनका इंतिकाल हो गया Yesterday, कल, तो यह भी सारी चीजों को शंका देता है, उनके बैटों ने मांग किये a hems के doctor द्वारा उनका post martm किया जाए उनको शायद यह करेंडर ठोड़ पर भरो सा नहीं था क्योंकि शक्त तो यह है और उनकी गुलकुल यही दे के वह हमारे वालिद जो थे उनको कतल कर दिया गया उनका यह उनका बोलना है कि सद्धियांत्र के जर्ये से उनका नेच्रल डेच जो डॉक्टर लोग दिखा रहें के कार्डियक अरश से वह नहीं हुए अब बात नमबर टीनों जेल कस्टडी मे अंदर देथ हुई है यह तो सब बोल रहे हैं अब इंक्वाइरी बेटी है अब इंक्वाइरी का रिजल्ट क्या आए गए तो आपको सब को पता चली जाएगा लेकिन एक चीज़ है इतने टम के एमेले रहे चुका है समवीदान की शपत रहे के मेरे रहे हैं उनके साथ इ करें खोए अच्छाइब शबस आपको सब्सक्राइब यह तो अब इन एक जगा कर पूछ लेतिया उनसे अप्यों जी आप इस बाजी कही है तो इस बात है कल मैं खुद मौमदा बाद में ता कही लोगों ने अट-इस बाजी की हैं का लोगों ने मिठाईया खिलाई है तो यह तो अभी वेक्ति के आजादी है, अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है, पुरुहांचल का अगर आम जन्मानस तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं, एक नजरिया कुछ और भी है कि कुछ लोग इनको देवता मानते थे, एक नहीं सकते हैं कि कुछ लोग इनको आतंकी मानते थे, अब तो यह तो नजरिये पे टिपन्ड करता है, जो लोग इनको सताय हुए थे, जो लोग उन्होंने धर उजारे थे, मुझ ज़हते, परिवारों के, उन लोगों ने यह माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी क है ये हमारे आपके नजर हो सकते हैं पर हम उनको जा कि ये क्यों कहें कि आप आतिश बाजी मत करिए जब मेरे पिदा जी के हत्या हुई थी तो इन्हों ने अपके घर से एक फोटी सेवेंग चलाया था आप लोग नो तो कोई प्रश्ण नहीं किया उसमें से उनके घर पे एक एक सस्पीशेस रीच से किसी की जान चले गई है किसी की देथ हो गई है परिवार मांग कर रहा है एक अरजी उन्होंने कोट टक में लगाई थी जेल से के मुझे रोज जहर दे के मार दिया जाता है जेल से रिपोर्ट तलब किया जाए मगाया जाए कोट ने आदेज दिया परिवार का बेटा यहां भी बैठा है ना वह कह रहा है वारिजभाई आज आपको दर्द हो रहा है क्यों पताके पूपे आप इसबाजी हुए सुनिये उन्नेस साल पहले रूबिका जी मेरा एक मानना है वारिजभाई सुनिये ना फोन फोन टैप हुआ है यह जो विधायक है ना आयोध्या वाले और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसें वह बात कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वो कृष्णारन राय की मौत का जो है संदेश दे रहे हैं और मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुख निए बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था मैं तो हमेशा से इसको ना पसंद करता था अब वो भी आतिस बाजी हुई थी वहां पर भी है कि अगर उनने कोई गुना किया है कानून का कोई उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियाय दिश अदालत है जहापर उनका केस भी चल रहा था वो इस हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल में उनको इस तरह से मारना यह कहां का लिया है और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई सब्सक्राइब करें जिस पर बीटी है तो आप जो आरोप लगा रहे हैं तो उनके साथ रोज राप्ता में थे यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है तो उसमें सुनिये नहीं स्टेट्मेंट ऑफ दग को एक उस जेडवी से बलो जाएगा तो परवाले ने बुलाया बड़ा अच्छा कि तेकि रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूँ मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि समवैधाने कुरूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता थे क्या उनकी सवी छवी पाक साफ थी इस बात पर अगर हम चर्चा करेंगे त इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेत्रत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पे लगातार चलाया जा रहा है कि फलाना विद्वा थी उनकी बिटिया की शादी थी तो मुखतार अंसारी जिन समाजवादी पार्टी के समर्थकों या समाजवादी पार्टी का जो वो मुस्लिम तुष्टिकरण अंगल रहा उसको समर्थन करने वाले कुछ और नेता रहें वो इस बात को बिना लागलपेट नहीं बोलेंगे लेकिन मैं बोल सकती हूं कि मुझे किसी राजनितिक पार् तेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते एस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहें ये बोलने में मुखतार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का चुनाव लड़ा चुनाव लड़ने के बाद जो जो चीजें हुई उनके उनक आपने सालों से दशकों से उस दंश को जहला हूँ हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं आज समाजवादी पार्टी के कोई बेनेता हूँ या AIMIM से बैठे हुए हैं वारिस भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अच्छी बात होती है ना फिर भी कह रही हूं चाहे वो वो अनुराग जी हो या वो अखिलेश यादव हो वो आज पियूश राय जी के साथ नजर कैसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गलती है और इस गलती को लोग माने या ना माने ये हमारे समाज की सच्चाई है शाबुदीन को लेकर के क अगर आपको इतना यकीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है तो निया होने दो ना बतौर मेता आप एक दूसरे के उपर खुब कीचा पुदीन कीजिए उससे मेरा लेना देना नहीं है लेकिन जो सच्चाई है उसको स्वीकार करना सीखिए कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी को यह आपको गुंडे पाल कर आगे बढ़ना आपकी मजबूरी नहीं है तक मैं दोनों को रोकना नहीं चारी है वारे और सुमरास्ता मैं जानती हूँ आपकी एक मीटिंग है पर प्लीज पर प्लीज प्लीज आई वांटी डूसरी के डेड बाडी क कि माफिया में क्या वोट दिखता है यह एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अनुराग भदोरिया हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्री प्रवक्ता मौजूद है AIMIM के राश्रिप्रवक्ता, फेशे से वकील वारिस पठान हमारे साथ मौझूद है, शुबरास्ता जी जो कि राज्रितिक विशलेशक हैं, हमारे साथ मौझूद है और सतीश केसिंग सहाब सीनिय जॉर्नलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं अनुराग जी मैंने विवर से वादा किया था कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी, पहले मैं चाहती हूँ कि वो राउंड क्लियर हो जाए और पिर अनुराग जी मैं आपका रूप करूँगी, ठीक है, जहां बात खतम हुई थी, मैं चाहती हूँ वहाँ से शुरू हो, शुबरास्ता और वारिस भाई, ओवर तो यूँ, वारिस जी को मेरे कहने से कुछ आपती थी, तो वारिस भाई, कह दे उनको क्या आपती है, जो मैं कह रही हूँ हूँ, मुझे आपके कहने से कोई आपती नहीं है, आपका कोई लेना नहीं है, देना नहीं है, आपने कहा कि ठीक है, आपके ल्ला का इंसाफ है, इस रमजान में इनका हुआ, जो मैं यह बता रहा हूँ, बार बार के वो खुद बोर रहे थे, उन्हों से चित्टी लिखी दी, जेल से जजज साब को, कि मुझे अलो पोईजन लेकिन जेल में अगर आगनी से नहीं है तो सुपरास्तर मुझे बताओ क्या अगनी सेफ रहेगा जी मैंने आपके बात सुनी मैं आपको इसलें रोख रहे हैं आपके बात कितनी सुन रहाता पता है आपको पूरा ध्यान समयने आपके इंगा अपके अधर कहीं रहा कर देखिए लगा आपकी बात सुनकर करके आपको काई झालूं से ज़्यादा बरॉजाय होगी कि विट्टि दिलाद लॉन पलिसी की अपड़ है और किसी के बद में अगर किसी के बद मशीन गन मिला है किसी को मार दिया है तो काई सजा देगा घराथ बारेज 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 बादर इसका जवाब ग्षण जुने के अब जवाब जो ने दिया मैंने बहुत पेशेंटली सुना तो एक पुत्र है जोने अपने पिता को को खोया उनकी बात पर वारेज जी ने बिना स्टेटमेंट दिये मुखतार अंसारी की फैमिली पे एक लंबा चौड़ा आख्यान दिया मैंने इसलिए इनको बीज में रोका इसलिए नहीं रोका कि कि अधिकल कम्यूनिकेशन सी देखती हूं और आप काज आप इस बात पर चुप रहते हैं किस बात पर लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को ब्यूट करते हैं सब के राजनीतिक माइने होते हैं आपने कृष्णानन्द राय जी पे पियूश राय जी को कुछ नहीं कहा एक शब्द आपके मुझसे ने निकला आप जेनरलाइज करके बले ही कह दे आपने नहीं कहा उनकी बात पर मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं मुझे समाजवादी पार्टी से को बोल रही हुए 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 आज के परिप्रेक्ष में कोई भी लीडर हो कोई भी पार्टी हो इस तरीके से क्रिमिनलों को प्रश्रय आज तक की राजनीती में मिलता रहा है वो ग्रामर चेंज हो सकता है कि डिस्कनेक्ट हो गही है शैवो हम दुबारा हम दुबारा संपर्ट करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग बदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीती करते हैं वही मैं पूछ रहा हू उसके दो बच्चे परेशान हैं उनको भी इस्टूडियों में बुला के कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परेशानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक तिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनू के अंदर में क्या गुजरू उसक पूरा परिवार बरबाद हो गया फिर पुस्पेंद यादब कमे ने बोला जहांसी में जिस तरह से उसका इंकाउंटर हुआ उसके बाद उसकी बीवी ने आत्मत्या कर ली क्या इनके परिवार के बारे में कभी चर्चा नहीं होगी मेरे प्यूस जी के साथ पूरी पल्थ है आप नियाई पालिका पर हमें सब को विश्वाफ है लेकिल लगातार प्रकल को ँडीव शMRशी कर dinero वर थे बाट शवाल एफ आ आपने नियाए पालिका है, हमें कहता है, लगातार कस्टोर्ड एले डेथ हो रही है, उत्तर प्रदेश के अंदर में जेल में सुरच्छित नहीं, आदमी जेल के बार सुरचित नहीं, जिस तरह से बेटियों के साथ अन्याइ बढ़ा है, रोड पे आप देख रहे होगे, और जिस त पिर क्यों। नियाए गिरास्षित में है। उसको कोड तक पहुचाना ये जिमदारी सरकार के होती है। ये जिमठारी कipर सागे करें लेकिन ज़रे का कम बंद अपरादी ये और बार बार ये कह रहा है की मुझे जहर दो जारा है। तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं होती तुरंट सामने आना, आके उसके इंक्वारी करना, उसको प्रटेक्ट करना, उसको हॉस्पिटल में इलाज दिलवाना, फिर कोड में प्रडूस करना, उसे सजा दिलवाना, यही तो सरकार का काम है, तो सरकार यही सरकार के उपर जादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंध है और उसको लग रहा है कि मेरे साथ यह हो रहा है तो पहले उनका इलाज हुआ 14 गंते वह अस्पताल में रहे उसके बाद उनको चुक्ती मिली फिर वापस उनको अस्पताल में बेजा अरे फिर मांगने को तो सामने वाला परिवार शंका जाहिर कर तो परिवार शंका जाहिर कर रहा था अक्षा घुराजा अब है ए रिखिए जह होने लगें तो जंघल राज आता आ मिधिसने लिगे हाँ जिवाब राज वो नहीं था मैं आपको आकड़े बता दू आप चले गए अरे आप के रहे हैं कि जब अत्याय हो रही है तो जानक तो नहीं है यह आकड़े जला रही है अरे मैं इतनी जेर से चिला रहा हूं जितने आदब आरे मैंने तो आपको पूरा सुन लिया उत्तर प्रदेश मे कस्टिडी पे जो मौत हुई है ना 2012 से लेकर 2017 कितनी यह जानते हैं 66 है और साल 2017 से 2023 सिक्यावन है आप यह बताईए ना मैं लड़कडा नहीं रही हूं आपके टाइम पर ज्यादा कस्टोडियल रही है तो इसका मतलब जंगल राज आपके वक्त ज्यादा था ना आकड़े मैं पास वक्त नहीं है अपने टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जाक लीजिए ना और रही बात वहां पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहाँ पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वो सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस भी जो सवाल हमने पूछा इंडिया कि जनता से के माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77 परसेंट के कहते हैं वोट बैंक के लिए 77 परसेंट कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गुण्ज अब आप सोचीए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूर्वांचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहु बली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूर्वांचल के सियासत का मरकस बना दिया के कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकता खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रगदी ये वही परिवार ह है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में समान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवार अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिससे ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में हैं और अभी उसकी केस्सेज में नाम आज केस में सजा दो दो मामलों में उम्र खैए और पिछले खरीब 18 साल से सलाकों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुटवा क्या था जो अस्पिताल में इलाज के दौरान मुख्तार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी कि बांदा से 112 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव समेट विपक्ष के कई नेता 862 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पपू यादव विपक्ष के कई नेता माफिया की मौत को हत्या बता कर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं ब्यार की राजजारी पटना में पूर्व उपमुख्यमंतरी तेजस्वी यादव को भी मुक्तार की मौत में साजिश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र माम लोग और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जग्रे में बीमार होने पर नियायलाई ले जाते समये अस्पिताल ले जाते समये इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्म हत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाई के नियायदीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिख जिन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नयाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके कि बयान क्या माहौल खराब करने के दिशा में काम न पूंज हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राय की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदद से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शुरुआत करूंगी लेकिन उससे पहले प्यूश राय क्रिश्णानन राय के बेटे इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं मैं शुरुआत करूं उससे पहले आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूं यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल यह है कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं वोट बैंक के लिए कानून विवस्ता के लिए या पता नहीं यह तीर आपके सामने ऑप्शन है वोट करते रहे आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णान राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहले शुरुवात मैं उनसे करना चाहती हूं प्यूश जी इस वक्त दो ऐसे चहरे हैं जो इस डिबेट में आपके साथ शरीक हैं जो यह मानते हैं कि यह हत्या है मौत नहीं है जी रुबिका जी नहुशकर आपके चैनल के मादयम से अपने मुझे बताया कि ऐसे दो लोग है जो इसको मौत की स्टेडी में ला रहे हैं लेके यह जिश्य तोर से जाज का विश्य है पोस्मार्टम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आही जाएगी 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 और जहां तक मेरा मानना है कि ऐसे ही एक आवेदन हम लोगों ने दो हजार पांच में अधरनिय मुलाइम सीम यादो जी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरा सर ऐसी जाज कराने के लिए मना कर दिया था उस समय के तक काली मुख्यमंत्री थे अधरनिय मुलाइम सीम याद 2017 से पूल के सरकारों में जो सरक्षन दिया गया इन माफियाओं को उनकी नियत में क्या बदलाव है और आज के सरकार के नियत में क्या बदलाव है नियाएक जाज के मागों का परिवार किया नियाएक जाज दे दी गई पोस्माटम की बात है पोस्माटम की रिपोर्ट अभी सुभाढ़ ठीज प्रद सक्राइड प्रियों जो घएगी इस नियुक समें मेरे पिताजी की हुई जिए हम लोगों निया एक जाझ के लिये बागा नहीं दिया गया उस राखेर आखीर इस तदीके ke तो ऐसे चोटे मोटे बड़े से बड़े माफिया बंगते रहें आपने एक बहुत बड़ा फैक्ट यहां पर देश के सामने रख दिया उसी फैक्स के साथ में डिबेट की शिरुवात कर रही हूं प्यूजडी बनाए रहे गा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मा पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है के मौत है यह आप सिर्फ इस लिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है जवाब नहीं है ना आज में अगर उनके पास सही होता तो आज चोड़ों के बैठे होते ना जवाब दीजिए राजनीती में ना आपने यह काम पहले कर दिया है आज मैं पूरी तयारी के साथ हूँ यह कर नहीं आप तोकने लगे मैं टोकूंगी आपको आप मुझे यह ब जवाब देंगे तो स्क्रीन पर रहेंगे और मैं नहीं बता हूँ जवाब दूगा लेकिन मैं सरकार से सवाल पूचती रहांगी कि अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाएक जाच के आदेश माने मुलाइम सिंग यादम ने हाँ या ना में जवाब दीजिए अरे आप एक सवाल पांच वा एक बार पांच वा सवाल मत पूछे आप पीट करेंगे मैं भी रिपीट करूंगे इसलिए मैं करूं बीजेप अब प्रवक्ता के आधेद दीए मयाइक जाच के आदेश दिएंख एक नहीं दिया़ जाइए खरी, समें जाए को ओ सवाल सवाल के जवा देए, मैं अनूरागं बदोरिया एक सवाल के जवाब दीजिए, बैशरमी मत कीजिए, सवाल के जवाब दीजिए उन जाद पना प क्यों आप लोग कत्राएं और क्या आज की तारीक में निया जाज के आदेश दिये गए के नहीं दिये गए आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए अनुराग जी इस इनाफ आप अनुराग जी बहुत हो गया मैं बर्दाश नहीं करूंगे इस इस नॉट दर नहीं कि आप कि आपके बिल्कुल मत कीजिए मेरे साथ में किसी परवक्ता नहीं हूं आप बहुत कमीज के दारे में मैं किसी परवक्ता नहीं हूं खबरदार जो आपने मेरे integrity पर सवाल उठाया है, अपने गिरेबान में जाकिये, बेश शर्मी मेरे साथ मत करना अरोराग भदोरिया मैं पहले बता रही हूँ, मैं एक बार बरदाश करूँगी, दो बार बरदाश करूँगी, हर बार बरदाश नहीं करूँगी, आप घटिय अपनी राजनिती अपने pocket में रखिये, मेरे उपर आरोप मत लगाईए, आपके पास कोई अगर proof है तो मुझे बताईए, घटिया आरोप मुझे पर मत लगाईए, मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ, मैं सवाल पूछूँगी, आपको कमपन होती है, तो होती र अपना कोई बात नहीं, आप मेरे शो में मत आईएगा, लेकिन बार बार मेरे उपर इस तरीके के आरोप मत लगाईएगा, मैं बरदाश्ट नहीं करूँगी, क्लियर, आरे आपको जिसको जो बोलना है कीजिए, मुझे कोई प्रवलम नहीं है, आप BJP से पूछिए, मुझ इस रोल मैं क्वेश्टिन बार मैं अगर नहीं, तो फिर आप यहां से निकल जाएगे, दिवेट से चले जाएगे, मैं किसी भारतिये जहता पार्टी को नहीं बचारी है, मेरे सवाल के जवाब दीजेए, आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाएगे, जो बोलना है, जो बोलन आप जवाब दीजे, आप तो हो गया ना, अब आपने चिला लिया, मुझे बोलने दीजे, ठेके भारती जनता पार्टी आज इसलिए नहीं आई है, क्योंकि मैं भारती जनता पार्टी जे पूछता कि पुस्पेंद यादब का इंकाउंटर हुआ था, कहां हुआ था इसी पुरा का पुरा परिवार बरबाद हो गया, दूसरा पता दू, जूसे पुस्पेंद यादब, जासी में, जिसका इंकांटर हुआ, उसकी पात्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली,ंध कोोर्ट में नेहीं एकाइधित दिये थे जांचक आदे दिये थे, बात मी उसकी पत्न अनुराग जी सुन आपने दो बड़े एक्जाम्ट दियान मेरे बाकी और महमान भी है आप मैं बयान सुनाना जाती हूं अनुराग जी को स्क्रीन पर रखिएगा सुनिये क्या कह रहे हैं यह खाकी वर्दी धारक है दोजार पांच में मशीन गन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का यह खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाईए शैलेंडरी सिंगी बाइट उस समय मैंने लाइट मशीन गन रिकवर की आज तक उत्तर प्र जाना होगा लेकिन मुलायम सिंग के सरकार ततकालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो आई जी रेंज जोन जो थे उनका और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद है सतीज जी सुना आपने ये किसी और नहीं ये एक एकस स्टीएफ के कर्मी ने जवाब दिया देखिए जब अपरादियों का आप महिमा लगाते हैं अपरादियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टी सारी पार्टियां अगर उसका भोडबैंक की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती है तो अपराद का जो है ना आप अपने ढंग से उसका एक ब्याख्या जो अपराधी है किसी जाती का बहुत बड़ा हीरो हो जाता है कोई धर्म का बहुत बड़ा हीरो हो जाता है सवाल यहां पर यह नहीं है सवाल यहां पर दूसरा है किस देश में नियाईक व्यवस्था जो अपना कारिपाली जो प्रसासनीक व्यवस्था है उसमें कोई भी सवाल खड़ा होता है विश्वस नियता का तो जिस प्रकार के जात के आदेश दिये गए वह जात पूरी होनी चाहिए पुझे से मांग की गई कि अब आइसा था नहीं है जेल में संदहासपत द्रिष्टी से में स्थिती में मौत हुई है यह उनका कहना मैं नहीं कहता कि हो सकता है वह हाट अटक से मर गए हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो मिश्य है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह अपरादी क्यों ना हो उसके human right को सर्वो पर ही रखा जाना है बिल्कुल यह clarity है लेकिन आप यह मान कर चले अब तक तो जांच नहीं हुई है जांच के आदेश तक नहीं आते आपने यह मान लिया कि यह तो हत्या है और यह वोट बैंक के लिए ना सतीशी वोभी तब आप समझ यह रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो-चार ऐसे ही ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटबहिया ताइप करने ही मतलब बड़े-बड़े लीडर अगर ऐसे ट्वीट करने है इसमें क्या है नहीं कि लीडर बोथ साइट दोनों तरफ के लोग एक तरह बहुत खुशी मनाई जा रही है कि अगर वह सच है तो सच है दूसरी तरफ यह है कि आप यह कह रहे हैं तो कैसे आप किस बिना पर कह रहे है सीधी सी बात है कि विश्वसनियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दृष्टी से आप इधर या आप उधर दो इस तरफ बिना कोई चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे करते ते यह तो यह तो इस नहीं है नहीं क्या क्या वह अफसरत अफसर सब है लेकिन इसके बाद भी यह इंपोर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वह एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहें थी पहले अगर मारना ही था तो अस्पिताल में ले जाकर क्या इलाज करवाया जाता अगर ऐसी हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिस भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है कस्टडी में खतम हो गया अगले दिन खबर बनी किसी को रातो रात पता नहीं चला दफन कर दिये गए क्य lange के परिवारग वालों का ये कहना है कि मुक्तार साही जो हतिया हुई ए उनका चाहिए हुई ये हतिया उनको जहर दया गया मुक्तार अंसारी ने खुद ने जेल से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे के मार दिया जाता है जज साब ने रिपोर्ट मंगवाई थी आज, रिपोर्ट पेश होनी थी आज, बगर उनका इंतिकाल हो गया, येस्टरेडे, कल, तो ये भी सारी चीजों को शंका देता है, उनके बेटों ने मांग किये, मुक्तारन सारी के बेटे ने मांग किये, के एम्स के डॉक्टर से उनका नेचरल देट जो डॉक्टर लोग दिखा रहें के कार्डियक अरश से नहीं हुए, अब बात नम्बर टीनों जेल कस्टडी में थे, अब इनसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है, तो कहां सेफ रहेगा उत्तरप्रदेश में, पिछली मरतबह आपने देखा, आतिक इतने टम के MLA रहे चुका है, समविदान की शपत रहे के MLA रहे है, उनके साथ इस तरह से अब इनकी किसी की बहुत के ओपर खुशिया मनाना, पटाके फोड़ना, बं पोड़ना, ये तो पिश्च राइसाब, ये सवाल शायद आप से है, क्रिश्पक से जाह चुनके क्रि अचिक अटिश्बाजी करें, इस पटाके को मेंनों का रहे है, विन H वोग उनाओकिन को जो लोग इन्हों के सताय हुएं है uh लोगों ने ये माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी का पल है भगवान ने ऐसा एक दिन दिया भगवान के दर्बार से ये फैसला आया कि हार्ट अटैक्सिंग के मृत्य हुई है तो लोगों ने आतिश बाजी की अब ये आतिश बाजी जलत हैं सही हैं ये हमारे आप उनके दर पर एक फोर्टी सैवन चली थी ये पुलिस के डियारी में लिखी हुई है देखिये साब अगर गुनेगार व्यक्ती है तो कोट काईदा प्रशासन है देश काईदे कानून से चलेगा और चलता आ रहा है मगर इस तरह से एक सस्पीशेस रीच से किसी की जान चले जाता है जेल से रिपोर्ट तरब किया जाए मगाया जाए कोट ने आदेश दिया था जिल प्रशाशन को के आज उनका रिपोर्ट पेश किया जाए जेल आज रिपोर्ट पेश करना वाली थी और करुंका इंतिकाल हो जाता है परिवार का बेटा दो दिन पहले मिलने जाता परिवार का बेटा तो यहां भी बैठा है ना वह कह रहे है उनके आपको आज दर्द हो रहा है कि पटाके पूपे आदत है ने सुनिए उन्नेस साल पहले रूबिका जी मेरा एक मानना है वारिजभाई सुनिए ना फोन टैप हुआ है यह जो विधायक है ना आयोध्या वाले और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसे वह बात कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वो कृष्णारण राय की मौत का शैद जो है संदेश दे रहे हैं और मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुख ने बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था मैं तो हमेशा से इसको ना पसंद करता था अब बहुत्ष बाट यह कि अगर उनने कोई गुना किया है कानून का कोई उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियायदी आदालत है जहापर नुका केस भी चल रहा था वो इसी हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल मे उनको इस तरह से मारना यह कहां का लिया है और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई नहीं बच पाए सब्सक्राइब उनके साथ रोज रापता में थे यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है तो उसमें सुनिये उसमें स्टेटमेंट ऑफ दक को एक उस जड़ी से बल हो जाएगा तो हमीश और मुदी जेल चलेंगे अगर इस कानून के अंदर स्टेटमेंट को देता है जो पुलीस कस्टेडी में इंगोट के सामने अगर 164 के अंदर स्टेटमेंट हो गया उनको भी कोई कि उसके पखला हो है अगर दे दिया तो हो गया कमाला भी बहुत बला लफ़ना हो जाएगा वारिस बारे ना आप मु देखे रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूँ मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि समवैधाने कुरूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा लेकिन क्या वो एक अच्छे न ठीक है आज उनका इंतकाल हो गया इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमेंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेतरत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पे लगातार चलाया जा रहा है कि फलाना विद्वा थी उनकी बिटिया की मुकतार अंसारी का बहुत योगदान रहा है समाजवाधी प collectively के समर्थक को या समाजवाधी पर्टी का जो वो मुस्लिम तुष्टिकरन अंगल रहा उसको समर्थन करने वाले कुछ और नहींता रहे मोगा वो इस बात को बिना लागलपेट नहीं बोलेंगे, लेकिन मैं बोल सकती हूँ, क्योंकि मुझे किसी राजनीतिक पार्टी से लेना देना नहीं है, आज आप कहां भाजपा नहीं आई, हो सकता है कि कल कोई और नेता नहीं है, क्योंकि इस मुद्दे पर बोलना बहुत समवेदनशील विश है, यह ऐसा समवेदनशील विश है, कि बोलने के बाद कहीं न कहीं कोई न कोई समीकरण बिगड़ते हैं, लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का, जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते हैं आस्पिरेशन नहीं है, हम क्यों चुप रहे हैं ये बोल जाता था, हम इसे इंकार कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर पियूश जी बैठे हैं, उन्होंने बहुत सहियत भाशा में जिस तरीके से बात की, ये सहियम तभी आ सकता है जब आपने सालों से, दशकों से, उस दंश को जेला हो, हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं, आज पियूश राय जी के साथ नजर केसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गलती है और इस गलती को लोग माने या ना माने ये हमारे समाज की सच्चाई है शाहब उद्दीन को लेकर के कहा गया कि ऐसा हो रहा है कि रोजे में ही ऐसा हो जा आपको इतना यखीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है, अल्ला सुभानों तरह नियाय कर रहा है, तो नियाय होने दो ना, बतौर नेता, आप एक दूसरे के उपर खुब कीज़र पूरीद कीजिए, उससे मेरा लेना देना नहीं है, लेकिन जो सच्चाई है, उसको स्वीकार क करना सीखिए, कोई जरूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी प्रियापकी पार्टी है, कोई भी पार्टी हो, आपको गुंडे पाल कर आगे बढ़ना आपकी मजबूरी नहीं है, तरह में आपको रोक्ता नहीं करता हूँ, प्रस्वारास्ता मैं जानती हूँ, डेड बॉडी को इस वक्त बांदा से घाजीपूर की तरफ ले जाये जा रहा है, कल सुबह उन्हें सुपूर्द खाक किया जाएगा, लेकिन कई ऐसी राज़नितिक पार्टी हैं जो कह रही है, कि ये मौत नहीं, ये एक हत्या है, और इसी पर आज बहस भी हो रही है, कि मा सकील, वारिस पठान हमारे साथ मौझूद है, शुबरास्ता जी, जो कि राज़नितिक विशलेशक हैं, हमारे साथ मौझूद है, और सतीश केसिंग सहाब, सीनियर जोर्निस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, अनुराग जी, मैंने व्यूवर से वादा किय कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी, पहले मैं चाहती हूँ कि वो राउंड क्लियर हो जाए, और पिर अनुराग जी, मैं आपका रुक करूंगी, ठीक है, जहां बात खतम हुई थी, मैं चाहती हूँ, वहां से कि वारिस जी को मेरे कहने से कुछ आपत्ती थी, तो वारिस भाही कहते हैं, उनको क्या आपत्ती है, जो मैं कह रहे हूँ اللہ ہے उसने जिसको भी मैंने तो एक साफ का इंतिकाल हुआ अगले रमजान के अंदर इसका हुआ यूपी के अंदर यतिक एहमत साफ का उनके भाई का इस रमजान में इनका हुआ और मैं ये बता रहा हूँ बार बार के वो खुद बोर रहे थे उन्होंने खुद ने चिट्टी लिखी दी जेल से जसाब को के मुझे स्लो पॉईजन दिया जा रहा है रोज जहर देके मुझे मारने की साजिस्ट की जा रही है उनका बेटा जो जुडिशन इंक्वाइरी होनी चाहिए एक इंक्वाइरी करना चेह डेके अगर को गुनेगार है फासी दो लेकिन जेल में अगर अगर आग्मी सेफ नहीं है तो सुपराश्तर मुझे बताओ का अग्मी सेफ रहेगा तो यूपी जो पॉलिसी है तो मिट्टी में मिला दें कि आपको काईदे कानुन से जादा बरोसाई होगी कि अगर किसी के बाद मिला है किसी को मार दिया तो कानुन सजा देगा कि अब मैं चाहती हूं इसका जवाब इसका जवाब इसका जवाब कि अपने पिता को खोया उनकी बात पर वारेज जी ने बिना स्टेटमेंट दिये मुखतार अंसारी की फैमिली पे एक लंबा चौड़ा आख्यान दिया मैंने इसलिए इनको बीज में रोका इसलिए नहीं रोका कि ये मेरे तर्कों का जवाब दे रहे थे दूसरी चीज़ मैं आपको कहना चाहती है जो लास मेनों ने लाइग मेली का इं ये दिल में उनके लिए भी हमज़ी है वो दिखता नहीं हमज़ी है अगर इस जाता हूं के कानून सब्सक्राइब आज बहुत मुझा आज भी नहीं दिखा लिए अगलना थिया जाए कि इनक जैल only now मैं बोर टूक बोलू ना तो मैं पोलिटिकल कम्यूनिकेशन सी देखती हूँ और आप का आप किस बात पे चुप रहते हैं, इस बात पर लंबा आख्यान देते हैं, और किस बात को mute करते हैं सब के राजनीतिक मायने होते हैं आपने कृष्णानंद राय जी पे प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा एक शब्द आपके मुझे निकला आप जेनरलाइज करके बले ही कह दें आपने नहीं कहा उनकी बात पर मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं मुझे समाजवादी पार्टी सिर्फ को बोले हूँ आप बहुत प्लेरली पोल रही हूं आज के परिप्रेक्ष में कोई भी लीडर हो कोई भी वारिस भाई रूकिये वारिस भाई रूकिये इस तरीके से क्रिमिनलों को प्रश्रे आज तक की राजनीती में मिलता रहा है वो ग्रामर चेंज हो सकता है कि डिस्कनेक्ट हो गई है शाय वो हम दुबारा हम दुबारा संपर्ट करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग बदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीती करती है वही मैं पूछ रहा हूं क उसके दो बच्चे परिशान है उनको भी इस्टूडियों में बलाके कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परिशानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक तिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनों के अंदर में क्या गुजरू उसके प स्टूड़ है यह तो परिवार है इसंपे परिवार में कभी बाली की कि निया तो हम एक वाड down के अवी और देश में देलिक और नयाय पालिका है और नयाय पालिका पर हमें सब विश्वास प्रक्पा जटिए विनुदत कुमार सिंh कियो है ले लीजे क्या निजे दिक्कत उसमें कह रहा हूं Unru पूर्य है अब आप पोलिगों आ पहले बात तो हमने का याई-पा लिगा हमें कहता है कोई भी लगातार कश्ट्रोड डेथ हो रही है उत्तर प्रदेश के अंदर में जेल में सुरच्छित नहीं आदमी जेल के बाहर सुरच्छित नहीं अपने घर में सुरच्छित नहीं जिस तरह से बेटियों के साथ अन्याय बड़ा है रोड पर आप देख रहे होगे और जिस तरह कोई एक हटना हुई है क्या यहां पर मुन्ना भजरंगी के नहीं हत्यावी जेल के अंदर में क्या जिस तरह से विवेक दुवे के नहीं हुई आप पताईए विकास दुवे के नहीं हुई मैं बोलना चाहता हुँ कि यह आखिर क्यों वहिए बड़ा कोई नियाएए खिरास्ट में है उसको कोड तक पहुचाना यह जिए जह्मेदारी सरकार की होती है उसको जो भी सजा दे फासी की सजा दे जीवन कारवास दे कोड की जिम्मेदारी लेकिन जब एक जो जेल में बंद है अपरादी और बार बार ये कह रहा है कि मुझे जहर दिया जा रहा है तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं होती तुरंट सामने आना आकि उसके इंक्वारी करना उसको प्रटेक्ट करना उसको हॉस्पिटल में इलाज दिलवाना फिर कोर्ट में प्रडूस करना उससे सजा दिलवाना यही तो सरकार का काम है तो सवाल यही सरकार के उपर उठ रहा है तो अस्पताल में नहीं थै वो इलाज नहीं हो रहा है नि नि कब हुआ कब कितने दिनों से मांग हो रही है खुझ चिठी कोट में लगाई गई है तो यह प्रशासन की जिम्मेदारी पहले से बढ़ जाती है ज़ादा अगर कोई ट्राइक कि मेरे साथ है हो रहा है तो सब्सक्रा ay तरवारी यह मांग कर रहाता ने मेरी बाति बोल्वर मांग कर रहा है तो जिभर मांग कर रहा तो आप ये कह रहे हैं कि जंगल राज अभी आ गया है जेलों में अगर हत्या होने लगे तो जंगल राज आ गया है समझ लीजी हाँ या ना पहले जवाब दीजी ना तो पिर आपके टाइम पर जो हत्या हुई है जंगल राज वो नहीं था अरे आपको पूरा सुन लिया उत्तर प्रदेश में जो मौत हुई है आपके टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जहाक लीजे ना और रही बात वहाँ पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहां पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वह सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस बीद जो सवाल हमने पू के लिए 77 पसेंट कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले पांच फीसद आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गुन्ज अब आप सोचीए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूरवानचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहुबली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूरवानचल के सियासत का मरकज बना दिया केम एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बल्कि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकता खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रहे ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में सम्मान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवार अपने अलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेट बॉडी को बांदा से गाजी पुड ले जाया जा रहा है वो शक्स का नाम मुक्तार अंसारी पैसट केसे में नाम आज केस में सजा दो दो मामलों में उम्र कैर और पिछले खरीब अठारा साल से सलाकों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुटबा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से गाजीपूर के आसपास के लाकों में मुक्तार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साट साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुक्तार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्म हट ऐसी के बांदा से 112 किलो मेटर दूर बैठे कॉंगरिस नेता पपू यादव समेट विपक्ष के कई नेता माफिया की मौत को हत्या बताकर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे है ब्यार की राज़ारी पटना में पूर्व उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी मुक्तार की मौत में साज़िश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र माम लोग और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जग्रे में बीमार होने पर नियायलाय ले जाते समय अस्पिताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्म हत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाय के नियायदीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिखा यूपी में खानून व्यावस्ता का शुन निकाल है इस पर उन्होंने समाप्त किया यूपी बियार की सियासत में माफिया मुक्तार अंसारी की मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हेडराबाद से भी उठाए जा रहे थे असादुदीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नयाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके के बयान क्या माहौल खराब करने के दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास मेहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारुप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गूज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्ट्री प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्रितिक विशलेशक है सतीश के सिंग सहब भी आपको नजर आ रहे हैं जो कि वरिश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राई की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदत से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शुरुआत करूंगी लेकिन उससे पहले प्यूश राय क्रिश्णानन राय की बेटे इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं मैं शिरुवात करूं उसे पहले आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूँ यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल ये है कि माफिया की मौत पर मातम क्यों वोट बैंग के लिए कानून विवस्ता के लिए या पता नहीं ये तीर आपके सामने आप्शन है वोट करते रहें आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णन राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहले शुरुवात मैं उनसे करना चाहती हूँ प्यूश जी इस वक्त दो ऐसे चहरे हैं जो इस डि मौत की स्टेडी में ला रहे हैं देखिए ये निश्य तोर से एक जाज का विशा है पोस्वाटम की रिपोर्ट अभी कुछ दिर में आही जाएगी न्याइक जाज भी दी जा चुकी है और जहां तर मेरा मानना है कि ऐसे ही एक आवेदन हम लोगों ने दो हजार पांच में आदरनिय मुलायम सीम यादो जी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरासर ऐसी जाज कराने के लिए मना कर दिया था उस समय के तकालीन मुख्यमंतरी थे आदरनिय मुलायम सीम यादो जी और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी नाइक जाज को देने के लिए तो ये देखि और आज के सरकार के नियत में क्या बदलाओ है नियाएक जांच की मागएं का परिवार किया न्याएक जांच दे दिगई होस्टम की वास है पुस्टम की रिपोर्ट अभी जैसे आप लोग बता रहें कि कुछ दिर में ही सामने सब के जायेगी, पोस्मार्टम मेरे पिता जी की भी थी, az समय हम लुगों ने निया एक जाज के लिए मागान नहीं दिया गया, उस समय लुगों नहीं दिया गया तो आखिर इस तदीके यहां पर देश के साब ने रख दिया उसी फाक्स के साथ में डिबेट की शुरुवात कर रही हूं प्यूजी बनाए रहीएगा अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मांग पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है कि मौत है या अप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है रुबिका जी आज बीजयपी के परवक्ता नहीं आए तो देख रहाता कहीं बुलाया मैंने वह नहीं आए प्योंकि मू छुपा रहे हैं जवाब नहीं है ना आज में अगर उनके पास सही होता तो आज बाटे उसका जवाब दीजिए राजनीथी काम पहले कर दिया है आज मैं पूरी तयारी के साथ हूं क्यों आप तोकने लगें समत हूं कि आपको आप मुझे ये बताएं अम मैं भी तेयारी के साथ हूं यह कुँ नहीं माने आपने आप आप सवाल हो गया है आप बता दीजे परवक्ता क्यों नहीं आए सत्ता में है ना मैं पोछ रही हूं मुक्तार नम्सरी के रिलेटड़ आपसे सवाल पूछ रही हूं आप जवाब देंगे तो स्क्रीन पर रहे हैं और वीजय Meyer सवाल पूछती रहूंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाइक जाच के आदेश माने मुलायम सिंग यादव ने हाँ या ना में जवाब दीजे अरे आप एक सवाल पांच वा एक बार पांच बार सवाल मत पूछी आपीट करेंगे मैं भी रिपीट करूंगे क्यों कि हम सत्ता में हम सत्ता वालों से सवाल पूछेंगे सब्सकों जवाब देना होगा आपने जवाब दिये कि नहीं आप पत्रकार की तरह आप पत्रकार है मैं सवाल पूछें सवाल का जवाब दीजिए जो विजय पीपि आगा आई नहीं है मैं सवाल का जवाब दीजिए का कि आ गए यह उटी का इंब दृभ जाब की 있는 की आई जभावा प्रवच्थ कि जा वहां जा एक आ प्रवИक्घा जीए युट पार्दाश नी खोने दॉग यह शितलं यह टो अई अधिस आप अधू जाए घृति क का चैट अवन तो रहुंद हैं मेरे यह वensen घूह नंए मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ खबरदार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है अपने गिरेवान में जाकिए अपने गिरेवान में जाकिए बेश शर्मी मेरे साथ मत करना अरुराग भदोरिया मैं पहले बता रही हूँ मैं एक बार बरदाश करूँगी दो बार बरदाश करूँगी हर बार बरदाश नहीं करूँगी आप घटिया अपनी राजनिती अपने पॉकेट में रखिए मेरे उपर आरोप मत लगाईए आपके पास कोई अगर प्रूफ है तो मुझे बताईए घटिया आरोप मुझे पर मैं फिर बता रही हूं, अनुराग भदोरिया, this is the last time. वरना कोई बात नहीं, आप मेरे शो में मत आईएगा. लेकिन बार-बार मेरे उपर इस तरीके के आरोप मत लगाईएगा, मैं बरदाश नहीं करूंगी. क्लियर, अरे आपको जिसको जो बोलना है कीजिये ना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप BJP से पूछिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरी integrity पर सवाल मत उडाईएगा, अनुराग भदोरिया, मैं आपको last warning दे रही हूं, do not question my integrity, Mr. अनुराग भदोरिया, I am telling you, calm down and answer all my questions, और अगर नहीं, तो फिर आप यहां से निकल जाएगे, दिवेट से चले जाएगे, मैं किसी भारतिये जहता पार्टी को नहीं बचा रही हूं, मेरे सवाल कर जवाब दीजिये, आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाएगे, जो बोलना है बोलिये, मेरे उपर मत सवाल अरे आप बोलने तो दीजे, आप तो हो गया ना, अब आपने चिला लिया, मुझे बोलने दीजे, ठेके भारती जनता पार्टी आज इसलिए नहीं आई है, क्योंकि मैं भारती जनता पार्टी जे पूछता कि पुस्पेंद यादब का इंकाउंटर हुआ था, कहां हुआ इसी नोइडा में, जिम इंस्ट्रेक्टर था वो, उसको गोली लगी, बैट पे लेटा है, पुलिस वाले जिन्होंने मां इंकाउंटर किया था, बाद में हम लोग उन्हाला मचाया है, पुलिस गिर्फतार हुई, एक पुलिस वाला जेल में है, आज भी बैट पे लेटा ह है, दो बच्चे हैं उसके, क्या उसको दिया, क्या मिला उसे, पुरा का पुरा परिवार बरबाद हो गया, दूसरा बता दूँ, जिसे पुषपेंदर यादब, जहांसी में, जिसका इंकाउंटर हुआ, उसकी पत्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली, कोट ने नियाई काई और सुनिये प्रशाती हैं, आपने दो बड़े उप्जेंपल दी है, मैंने सुनी हा मेरे बाकी और महमान भी है, आप मैं बयान सुनाना जाती हूं, आनुराग जी को स्क्रीन पर रखिएगा, सुनिये क्या कह रहे हैं, ये खाकी वर्धी धारक है, दो जार पांच में मशीन के साथ मुक्तार अंसारी को गिरफतार किया था आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का ये खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाइए शैलेंडरी सिंग की बाइट उस समय मैंने लाइट मचीन गन रिकवर की आज तक उत्तर प्रदेश में किवल एक ही आइम सिंग के सरकार ततकालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो आई जी रेंज जोन जो थे उनका ट्रांसपर डिए रेंज का ट् देखिए जब अपरादियों का आप महिमा लगाते हैं अपरादियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टियां सारी पार्टियां अगर उसका भोडबैंक की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती है तो अपराद का जो है ना आप अपने ढंग से उसका एक ब्याख का वह बहुत बड़ा फिरो हो जाता है कोई धर्म का बहुत बड़ा कि एन उन्स अधा विकाटी ब्स गाय thanked कि ऐस्वाल नहीं दोसरा कि की स्वाल कंगा जो अपना प्रकारिका Agri woast जेल में संदहासपत द्रिष्टी से में स्थिती में मौत हुई है यह उनका कहना मैंने कहता कि हो सकता है वो हाट अटक से मर गए हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो विश्य है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा प्रादी था यह बिल्कुल सह यह क्लारिटी है लेकिन आप यह मान कर चले अब तक तो जांच नहीं हुई है जांच के आदेश तक नहीं आते आपने यह मान लिया कि यह तो हत्या है और यह वोट बैंक के लिए ना सटीश जी तब आप समझ यह रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ही ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटबहिया ताइप करने ही मतलब बड़े बड़े लीडर अगर ऐसे ट्वीट करने है इसमें क्या है नहीं कि लीडर बोथ साइट दोनों तरफ के लोग एक तरह बहुत खुशी मनाई जा रही है कि किस बिना पर कह रहे है नंबर एक बात सीधी सी बात है कि विश्वस नियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दृष्टी से आप इधर या आप उधर दो इस तरह बिना कोई चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे कर लेकिन इसके बाद भी यह इंपोर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वह एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहे ती पहले ओके वारिस भाई अब इसमें सवाल जैल यह है कि काई ऐसे लोगे जो कह रहे थे कि अगर मारना ही था सतरा साल इंतिजार किया जाता क्या अगर मारना था तो अस्पिताल में ले जाकर क्या इलाज करवाया जाता अगर ऐसी हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिस भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है रुपीका जी दो तीन चीज़े यहां पर मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले तो ही कि अक्तार अंसारी साब का होना एक दुखत बात है इन्ना लिल्लाह वे इन्ना इल्लाह रजून और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए है अब एक इतिफाक भी है कि पिछले एक रमजान पहले शाबूदिन साबका हो गया पिछले रमजान में अतीक भाई और उनके भाई का हुआ मुक्तार अंसारी पहरे खुद ने जेल से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे के मार दिया जाता है जजज साब ने रिपोर्ट मंगवाई थी आज रिपोर्ट पेश होनी थी आज बगर उनका इंतिकाल हो गया येस्ट्रेडे कल तो ये भी सारी चीजों को शंका देता है उनके बेटों ने मांग किये मुक्तार कर दिया गया उनका ये उनका बोलना है कि सद्धियांत्र के जर्गे से उनका नेचरल डेट जो डॉक्टर लोग दिखा रहे हैं के कार्डियक अरस से वह नहीं हुए अब इनसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है तो कहां सेफ रहेगा उत्तरप्रदेश में अच्छा बारिस क्रिजर्ड के आए गए तो आपको उनको सबको पता चली जाएगा लेकिन एक चीज़ है इतने टम के एमेले रह चुका है समविदान की शर्पत रहे के एमेले रहे हैं उनके साथ इस तरह से इनकी किसी की बहुत के ओपर खुशिया मनाना पटाके फोड़ना बंपोड़ना यह तो कुछ राइचा पर कल जो है आतिश बाजी हुई थी जी काफी जगा पर हुई है तो काफी जगा होके पर आतिश बाजी हो रही है लेकिन वो आतिश बाजी इस जए पर पूछ लेती नो उनसे हाँ प्यो जी आतिश बाजी कही जगा हुई है सही बात है कल मैं खुद मौमदाबाद में था कही लोगों ने आतिश बाजी की है कही लोगों ने मिठाईया किलाई है तो यह तो अभी वेक्ति की आजादी है अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है प तो ये तो नजरीय पेड़ी पेंड करता है, जो लोग इंसे पेड़ी थे, जो लोग इंके सताय हुए थे, जो लोग उन्हों के इन्हों ने धर उजारे थे, मुझ जटे परिवारों के, उन लोगों ने ये माना कि नहीं भाई हाजा हमारे लिए खुशी का पल है, बगवान इसा एक दिन दिया, बगवान के दर्बार से ये फैसला आया कि हाट अटैक्सिंग के मृति हुए है, तो लोगों ने आतिश बाजी की, अब ये आतिश बाजी जलत है, शही है, ये हमारे आपके नजर ये हो सकते हैं, पर हम उनको जा कि ये क्यों कहें कि आप आतिश बाजी है, ये देखिये साब, अगर गुनेगार व्यक्ती है, तो कोट काईदा प्रशासन है, देश काईदे कानून से चलेगा, और चलता आ रहा है, मगर इस तरह से एक सस्पीशिस रीच से किसी की जान चले गई है, किसी की देथ हो गई है, परिवार मांग कर रहा है, एक अरजी उन्होंने कोट टक में लगाई थी जेल से के मुझे रोज जहर दे के मार दिया जाता है, जेल से रिपोर्ट तलब किया जाए, मगाया जाए, कोट ने आदेज दिया था जेल प्रशाशन को के आज उनका रिपोर्ट पेश किया जाए, जेल आज रिपोर्ट पेश करना वाल और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसेंग वो बात कर रहे है रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वो कृष्णारण राय की मौत का संदेश दे रहे हैं और मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुख निए बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था मैं तो हमेशा से इसको ना पसंद करता था अब वो भी आतिस बाजी होई थी वहां पर यह किया है कानून का कोई उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियायदिश अदालत है जापर उनका केस भी चल रहा था वो इसी हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल में उनको इस तरह से मारना यह कहां का लियाए यह कौन से दुनिया के अधर का जाता है और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई नहीं बच पाए काड यह कहा रहे हैं जो उनके साथ रोज राप्ता में थे यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है शुबरास्ता जी तो उसमें सुनिये नहीं उसमें स्टेट्मेंट ऑफ दक को एक उस जेडवी से बल हो जाएगा तो हमीश और मुदी जेल चलेंगे में बास्ता जी रॉबिन हुड था जेल में मारा गया कि दूसरा इतने लोगों को परिशान किया कि उपर वाले ने बुलाया बड़ा अच्छा किया कि देकि रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूं मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि समवैधानिक रूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता ठीक है आज उनका इंतकाल हो गया इसलिए जबरदस्ती हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेत्रत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पर लगातार चलाया जा रहा है कि फलाना विद्वा थी उनकी बिटिया की शा कि बोलने के बाद कहीं न कहीं कोई न कोई समी करण बिगड़ते हैं लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते आस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहे हैं ये बोलने में मुकतार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई क का चुनाव लड़ा चुनाव लड़ने के बाद जो जो चीजें हुई उनके उनके ख्रेत्र में एक तरह से वो एरिया ही एक तरह से वो गैंक का एरिया ही माना जाता था हम इसे इंकार कैसे कर सकते हैं यहां पर प्यूश जे बैठे हैं उन्होंने बहुत सहियत भाशा में जिस तरीके से बात की ये संयम तभी आ सकता है जब आपने सालों से दशकों से उस दंश को जेला हो हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं आज समाजवादी पार्टी के कोई भे नेता हो या AIM से बैठे हुए हैं वारिस भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अच्छी बात ह होती है ना फिर भी कह रही हूं चाहे वो वारिस भाई हो वानुराग जी हो या वो अखिलेश यादव हो वो आज प्यूश राय जी के साथ नजर कैसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गलती है और इस गलती को लोग माने या नमाने यह हमारे समाज की सचाई है शाहब अदीन को लेकर के कहा गया कि ऐसा हो रहा है कि रोजे में ही ऐसा हो जा रहा है अब आप एक नारेटिव अगर सेट करेंगे वारिस भाई तो दूसरा नारेटिव मैं भी दे सकती हूं कि खुदा का नियाय है अल्ला पाक नियाय कर रहे हैं क् अटकले लगाना एक अलग विशह है अगर आपको इता यकीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है अल्ला सुभानों तरह नियाय कर रहा है तो नियाय होने दो ना बतौर नेता आप एक दूसरे के ऊपर खुब कीजिए उससे मेरा लेना देना नहीं है लेकिन जो सच्चाई है उसको स्वीकार करना सीखिए कोई जरूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी को यह आपके बाड़ी है कोई भी पार्टी हो आपको गुंडे पाल कर आगे बढ़ना आपकी मजबूरी नहीं है मुक्तार अंसारी के डेड़ बाड़ी को इस वक्त बांदा से गाजीपूर की तरफ ले जाये जा रहा है कल सुबह उन्हें सुपूर्द खाक किया जाएगा लेकिन कई ऐसी राज़नितिक पार्टिया हैं जो कह रही है कि यह मौत नहीं यह एक हत्या है और इसी पर आज बहस भी हो रही है कि माफिया में क्या वोट दिखता है यह एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अनुराग भदोरिया हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्री प्रवक्ता मौझूद है AIMIM के राश्री प्रवक्ता फेशे से वकील वारिस पठान हमारे साथ मौझूद है शुबरास्ता जी जो कि राजनितिक विशलेशक हैं हमारे साथ मौझूद है और सतीश केसिंग सहाब सीनियर जूर्लिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं अनुराग जी मैंने विवर से वादा किया था कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी पहले मैं चाहती हूं कि वह राउंड क्लियर हो जाए और फिर अनुराग जी मैं आपका रोक करूंगी ठीक है जहां बात खतम ह होई थी मैं चाहती हूं वहां से शुरू हो शुबरास्ता और वारिस भाई ओर डीओ की कऊच आपती आपका कोई आपका कोई political statement नहीं है, आपका कोई लेना नहीं है, देना नहीं है, आपने कहा कि ठीक है, अल्ला का इनसाफ है, अल्ला इनसाफ करेगा, बिल्कुल आप से मेरे से बहतर जानने हो, अल्ला है, उसने जिसको भी, मैंने तो एक इतिफाक दिखाया था, कि उस रमजान में शाहब पुदिन साफ का इंतिकाल हुआ, अगले रमजान के अंदर इसका हुआ, यूपी के अंदर यतिक हमत साफ का, उनके भाई का, इस रमजान में इनका हुआ, और मैं ये बता रहा हूँ, बार बार के वो खुद बोर रहे थे, उन्होंने खुद ने चिट्टी लिखी ती, जे जेल से ट्रांसफर करिए, दूसरी जगह पर बेजिए, कोट ने आज रिपोर्ट पगाया था, उस रिपोर्ट के लागर बहुत हुआ, तो जूडिशन इंक्वाईरी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, एक इंक्वाईरी करना चाहिए, अगर कोई गुने का रहे है, फासी जहीं चाहिए, टलसद हुआ कोई इसलिय कोई वाहिए, पर खी है, तो यहांन से जेल जाए करोशी औहरा है, यहांज कोई करया ऑचिथी आपने अगर मायन आपने तो तो ने किकिए कोसी को मार दिया सुए था, घर बाट ज़ेगान यहत है, तो और में अगर तीन मेन पान वारेज जी ने बिना स्टेट्मेंट दिये मुखतार अंसारी की फैमली पेक लंबा चौड़ा आख्यान दिया मैं इसलिए इनको बीच में रोका इसलिए नहीं रोका कि ये मेरे तरकों का जवाब दे रहे थे दूसरी चीज में आपको कहना चाहती है जो लास मेनों लाइब से छो क्या नियुक्ता कि आखेंगे और दिल में उनके लिए भी हमदर्दी है बोप्र पर चुप रहते हैं किस बात पर लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को म्यूट करते हैं सब के राजनीतिक मायने होते हैं आपने कृष्णानंद राय जी पे प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा एक शब्त आपके मुझस ने निकला आप जेनरलाइज करके बले ही कह दें आपने नहीं कहा उनकी बात पर मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं कोई भी लीडर हो कोई भी पार्टी हो इस तरीके से क्रिमिनलों को प्रश्रय आज तक की राजनीती में मिलता रहा है वो ग्रामर चेंज हो सकता है कि डिस्कनेक्ट हो गही है शैवो हम दुबारा हम दुबारा संपर करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग भदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है अभी क्यों राजनीती करना नहीं मैं सीधा जब जितने द्रियादब को गोली लगी बैड पे उसकी दो बच्चे परिशानी उनको भी इस्ट्यूडियों में बुला के कभी सुनवा दीजिजी न जंता को किस परइसानी से गुजर रहे हैं कभी वीवेक तीवारी जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आप को लखनों के अंदर में। क्या गुजरी। उसके परिवार इंपर में। जिक site कर लियो अग। इसमें परिवार में कभी बात होगी कि नहीं होगी किस तरह से परिवार उजार दिये गए इन परिवार के वारे में कभी बात नहीं होगी इनके बच्चों के परिवार के बच्चों के बात नहीं होगी पत्री ने सुसाइट कर लिया एक के बच्चे बरबाद हो गए तो हम यह कहना चाहते हैं कि इन देश में नियाय देलिक नियाय पालिका है और नियाय पालिका पर हमें सब को विश्वास है लेकिन लगातार लगातार उसके नाम क्यों बूले है अपने विनोत कुमार सिंग का नाम क्यों नहीं यह पूरी बात हो ले लिजे और हम ने का नियाय पालिका है हमें कहता है कोई भी काल लगातार कस्ट्रिछ यह तो रही है जेल में सुरच्चित नहीं, आदमी जेल के बाहर सुरच्चित नहीं अपने घर में सुरच्चित नहीं, जिस तरह से बेटियों के साथ अन्याय बड़ा है, रोड पे आप देख रहे होगे, और जिस तरह कोई एक खटना हुई है, क्या यहां पे मुन्ना भजरंगी की नहीं ह हत्यावी जेल के अंदर में, क्या जिस तरह से विकास दूबे की नहीं हुई, मैं बोलना चाहता हूँ, कि यह आखिर क्यों, नियायक हिराशत में है, उसको कोट तक पहुंचाना यह जिम्मेदारी सरकार की होती है, कोट उसको जो भी सजा दे, पांसी की सजा दे, जीवन पास दे, कोट की जिम्मेदारी है, लेकिन जब एक जो जेल में बंद है, बार-बार यह कह रहा है, कि मुझे जहर दिया जा रहा है, तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं होती, तुरंट सामने आना, आ कि उसको इंक्वारी करना, उसको प्रोटेक्ट करना, उसको हस्पिट कब कितने दिनों से मांग हो रही है खुच चिठी कोर्ट में लगाई गई है तो ये प्रशासन की जिम्मेदारी पहले से बढ़ जाती है ज़ादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंध है और उसको लग रहा है कि मेरे साथ यह अन्या है परिवार यह मांग कर रहा था रहा है आप यह कह रहे हैं आप यह कह रहे हैं जंगल राज अभी आ गया है जेलों में अगर हत्या होने लगे तो जंगल राज आ गया है समझ लीजी हाँ या ना पहले जवाब दीजिए हाँ या ना बिल्कुल जेलों में अगर हत्या होगी तो जंगल राज कहलाएगा लगातार हो रही है तो फिर आपके टाइम पर जो हत्या हुई है जंगल राज वो प्रिदेश में कस्टिडी में जो मौत हुई है ना 2012 से 2017 कितनी यह जानते हैं 66 है और साल 2017 से 2023 सिक्यावन है आप यह बताईए ना मैं लड़कडा नहीं रही हूं आपके टाइम पर ज्यादा कस्टोडियल व्यत हुई है तो इसका मतलब जंगल राज आपके वक्त ज्यादा था आपने बोलते हैं मेरे पास वक्त नहीं है सार वक्त नहीं है अपने टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो ज्हाक लीजिए ना और रही बात वहाँ पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक ज कर रहे हैं हर शक्स का यहाँ पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वह सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस बीद जो सवाल हमने पूछा इंडिया कि जनता से कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77 परसेंट के कहते हैं वोट बैंक के लिए 77 परसेंट कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसद आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गुण्श अब आप सोचीए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनव से लेकर पूर्वांचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहु बली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूर्वांचल के सियासत का मरकस बना दिया के धारक भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उस एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया यह मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकते हैं खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रग गी यह वही परिवार है अंसारी परिव वो परिवार अपने अलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेड़ बॉडी को बांदा से गाजी पुर ले जाया जा रहा है वो शक्स का नाम मुक् है और पिछले करीब 18 साल से सलाखों के पीछ यही असली पहचान मुक्तार अंसारी लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है के मुक्तार अंसारी का रुतबा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से घाजी-पुर के आसपास牌कों में authors का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साथ साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पिताल में इलाज के दौरान मुखतार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी कि बांदा से 112 किलो मीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पप बताकर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं ब्यार की राजजारी पटना में पूर्व उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी मुखतार की मौत में साजिश दिख रही है तेजस्वी ने बकाइदा सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर्व उन् घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुखतार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्ट से ठाने में बंद होने पर नियायलाय ले जाते समय अस्पिताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्म हत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाय के नियाय धीश की निगरानी में जाच होन भी थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाए जा रहे थे असादुदीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि न्याएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके के बयान क्या माहौल खराब करने की दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास मेहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारुप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गुण्ज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्रिप्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्रितिक विश लेशक है सतीश के सिंग सहब भी आपको नजर आ रहे हैं जो कि वरश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में कृष्णानन राई की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदत से भी इस वक्त आ आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूं यानि दर्शकों से आप अपनी राय जरूर दीजेगा सवाल यह है कि माफिया की मौत पर मातम क्यूं वोट बैंक के लिए कानून विवस्ता के लिए या पता नहीं यह तीर आपके सामने ऑप्शन है वोट करते रहें आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णन राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहले शुरूबात में उनसे करना चाहती हूं प्यूश जी इस वक्त दो ऐसे चेहरे हैं जो इस डिबेट में आपके साथ शरीक हैं जो यह मानते हैं कि यह ह जाज का विशह है पोस्वाटम की रिपोर्ट अभी कुछ देर में आई जाएगी जाज भी दे जा चुकी है और जहां तर मेरा मानना है कि ऐसे ही एक आवेदन हम लोगों ने दो हजार पांच में अधरनिया मुलायम सीम्यादो जी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरा सर के इसी जाज कराने के लिए मना कर दीया ता उस समय के तग्काली मुख्यमंतरी थे हैं अधरनिया मुलायम सीम्यादो जी और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी नाईक जाज को देने के लिए तो यह देखिए एक नियत के परिवर्तन पर में बात करता हूँ, राजनेतिक दलों के जो नियत रहे हैं, दो हजार सतरह से पूल के सरकारों में जो रख्षन दिया गया इन माफियाओं को, उनकी नियत में क्या बदलाव है और आज के सरकार के नियत में क्या बदलाव है, नि तो आखिर इस तदीके के राजनीत में दोहरा जो चरित रहे अगर इन माफियाओं पर अगर हम अपने दोहरे चरित को दिखाते रहेंगे तो ऐसे चोटे मोटे गुंडे बड़े से बड़े माफिया बंकते रहेंगे अनुराग जी नियाएक जाज की मांग हुई मांग पूरी कर दी गई एक माफिया की हत्या है कि मौत है या सिर्फ इस लिए कर रहे हैं क्योंकि वोट है प्रुबिका जी आज बीजेपी के परवक्ता नहीं आए तो देख रहा था कहीं बुलाया था वो नहीं आए क्यों नहीं आए क्यों कि मुझ छुपा रहे है जवाब नहीं है ना अगर उनके पास सही होता तो आज चोड़ों के बैठे होते हो उसका जवाब दीजिए ने ने आपने यह काम पहले कर दिया है आज मैं पूरी तयारी के साथ है क्यों नहीं माने आपने क्यों नहीं माने आपने मैं सवाल पूच रही हूँ मैं मुगतार अंसारी के रिलेटेड आप से सवाल पूच रही हूँ आप जवाब देंगे तो स्क्रीन पर रहेंगे और बीज़पी बताएगी को मैं नहीं बताओ मेरा बीज़पी से कोई वास्ता नहीं है लेकिन मैं सरकार से सवाल पूचती रहूंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियायक जाच के आदेश माने मुलायम सिंग्यादम ने हाँ या ना में जवाब दीजिए अरे आप एक सवाल पांच वा एक बार पांच बार सवा पुछेंगे सकता वसके जवाब देना होगा एक का अदेश कर लाप इंदी नहीं है आप पत्रकार की है घर वज़ू जवाबम से सवाल का जवाब डीजिए परकातं म pensar में सबतरों सिंगो सब्छां आप मुझे जवाल की जवाब दे्जे नियाएक जाज के आधेश देने से क्यूं आप आप लोग खत्रा आए और क्या तो आप प्रवक्ता नहीं आप बिल्कुल मत कीजिए मेरे साथ मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूँ आप बहुत तमीज के दारे में वह थे प्रवक्ता नहीं हूँ आप पर दार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है अपने गिरेबान में जाकिये बेश शर्मी मेरे साथ मत करना अरोराग भदोरिया मैं पहले बता रही हूँ मैं एक बार बरदाश करूँगी दो बार बरदाश करूँगी हर बार बरदाश नहीं करूँगी आप घटिया अपनी सवाल पूछना मेरा काम है और जवाब आपको देना पड़ेगा आपको मेरे सवालों से आपको मेरे सवालों से डर लगता है इसी लिए आप इधार उदर करने लगते हैं मैं फिर बता रही हो अनुराग भदोरिया इस इस लास्टाइब वरना कोई बात नहीं आप मेरे शो अनुराग बिए और बढ़ väldigt कहा है और आप यहां से लिए द्युवड है।êmement से मारे बचाना टीस आपको मेरे सवालों करिसमें काने जान की तेरी आप मेरे सवाल नहीं डाले जोना पूलिए मेरे शोना ना सुना पुर्दै अभर मेरे सवालों पार रवा वाख गेंगे मुझे से भागेंगे तो मुझे मुझे पे रखना होगा आपको इस लिए नहीं आई है क्योंकि मैं बारती जन्ता पार्टी चाफिप आपका इंकाउंटर हुआ था कहां हुआ था इसी नोईडा में जिम इंस्ट्रेक्टर था वो उसको गोली लगी बैठ पे लेटा है पुलिस वाले जिन्होंने मां इंकाउंटर किया था बाद में हम लोग उने हल्ला मचाया है पुलिस गिर्फतार हुई एक पुलिस वाला जेल में है आज भी बैट पे लेटा है दो बच्चे हैं उसके क्या उसको दिया क्या मिला उसे पुरा का पुरा परिवार बरबाद हो गया दूसरा बता दूँ जिसे पुश्पेंद्र यादब जहांसी में जिसका इंकाउंटर हुआ उसकी पत्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली कोट ने नियाई काईश दिये थे जहांस काईश दिये थे बाद में उसकी पत्न ये भी आत्मत्या कर ली क्योंकि नियाए नहीं मिला, यह है उत्रप्रदेश, जिसकी बात कर आएप? आज मुक्तार अंसारी की बात हो रही है, मुक्तार अंसारी की फैमली ने, क्योंकि देश समिधाओ नियाई पालगा से चलेगा, सजा को विकार का देने उसको सजा याय पालग का देगी और सुनिये प्रशाथ और आप मने सुन सामठी लिगी क्या एक बैयान सुनाना जाती है अनूराग जीथारका,illy को कि अ स्क्रीन क करें आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का ये खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाइए शैलेंडर सिंग की बाइट उस समय मैंने लाइट मचीन गण रिकवर की आज तक उत्तर प्रदेश में किवाल एक ही रिकवरी है ने उसके पहले कभी हुई नभी साल हो अब तक हुई है और उस पर पोटा भी लगाया क्योंकि पोटा एक्जिस्स करता था तो मैंने स्टैंड लिया उसके नहीं यह गलत है और यह हो इसको जेल जाना होगा लेकिन मुलायम सिंग के सरकार ततकालीन अलपमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और इखी है और ऊन्होंने अंतमे अमलों पर प्रशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो आईजी जोन जो थे उनका ट्रांसपर ड्याजी रेंज का स्टीएफ हमारे थे उनका ट्रांसपर और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद है सतीज जी सुना आपने ये किसी और नहीं ये एक एक्स स्टीएफ के करमी ने जवाब दिया है जो माफिया है और सारी सता जो है सारी पाटिया अगर उसका भूत बैंक की दृष्टि से इस्तिमाल करती हैं तो अपराध का जो है ना आप अपने ढंग से उसका एक व्याख्या देन देते हैं अईसा मेरा मानना है क्योंकि जो जे रेपिस्ट है वह भी नेता हो जाता है जो अपरादी है किसी जाती का वह बहुत बड़ा हिरो हो जाता है कोई धर्म का बहुत बड़ा हिरो हो जाता है सवाल यहां पर यह नहीं है रुबिका जी सवाल यहां पर दूसरा है कि इस देश में नियाईक विवस्ता जो अपना कारिपालिक जो प्रसासनीक विवस्ता है उसमें कोई भी सवाल खड़ा होता है विश्वस्नियता का तो जिस प्रकार के जाच के आदेश दिये गए वो जाच पूरी होनी चाहिए उज है कि हो सकता है वो हाट अटेक से मर गए हो लेकिन इससे कोई मतलब यह दोनों दो विश्य है कि एक जगह कि यह माफिया इस तरह का था यह बहुत बड़ा प्रादी था दूर यह बिल्कुल सही कह रहे है इस देश के लोगतंत्र में सम्विधान में यह तो हक सब को दिया है है ना चाहे वो कितना ही बड़ा दुर्दान अपरादी क्यों ना हो उसके हूमन राइट को सर्वो पर ही रखा जाना है बिल्कुल यह क्लारिटी है लेकिन आप यह मान कर चले अब तक तो जांच नहीं हुई है जांच के आदेश तक नहीं आते आपने यह मान लिया कि यह हत्या है और यह तो वोट बैंक के लिए ना सतीश जी तब आप समझ यह रमजान का टाइम आज जुमा का दिन है आपको उकसाना है तो कुछ नहीं करना है दो चार ऐसे ट्वीट करने और कोई ऐसा चुटबहिया तैप करने ही मतलब बड़े बड़े लीडर अगर ऐसे रु दूसरे तरब वो हत्या ही मान रहे है दिक्कत दोनों के बीच की है एक्स्ट्रीम पर क्यों जा रहे है आप कर से मान लिए कि उनकी हार्ट अटक से मौत हुई ठीक है अगर वो सच है तो सच है दूसरी तरब यह है कि आप यह कह रहे है कि हत्या है तो कैसे आप कह रहे है किस इस चीजों को समझे हुए जाने हुए उसको आप ऐसे करते थे यह तो आपरादी क्या है जो अपरादी एक बुक्तार अंसारी एक दुर्दानत अपरादी था इसमें कहीं से कोई सक नहीं है इतनी हर्त्याओं अब्धेश राय खृष्णा नंद्राय पता नहीं क्या क्या हो अब सर तब सर सब है लेकिन इसके बाद भी यह इंप्वर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वह एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहे थी पर है ओके वारिज करकिया इलाज करवाया जाता अगर ऐसी हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिज भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है कस्टडी में खतम हो गया अगले दिन खबर बनी किसी को रातो रात पता नहीं चला दफन कर दिये गया रुबीका जी दो तीन चीज़े यहां पर मैं बताना चाहूंगा सबसे पहले तो एक कि अक्तार अनसारी साब का होना एक दुखत बात है इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इल्लाह रजून और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए हैं अब ए परिवार वालों का यह कहना है कि मुक्तार साब की जो हतिया होगी ए उनको जहर दिया गया मुक्तारान सारी शूर्ड यह जीड़ी से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे कर कि एम्स के डॉक्टर द्वारा उनका पोस्ट माटम किया जाए उनको शायद यहां के डॉक्टर पर भरोसा नहीं था यह और उनकी गुल्कुल यही दे कि हमारे वालिद जो थे उनको कतल कर दिया गया उनका यहीं का बुलना है कि सद्धियांत्र के जर्गे से उनका नेचरल देट जो डॉक्टर लोग दिखा रहे हैं कि कार्डियक अरश से नहीं हुए अब बात नम्बर टीनों जेल कस्टडी में थे अब इंसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है तो कहां सेफ रहेगा उत्तरप्रदेश में पिजली मरतबह आपने देका अर्तिक साप और उनके अब इस तरह से अब इसक्राइब किसी की बहुत के ओपर खुशिया मनाना पटाके फोड़ना बंपोड़ना यह तो पुछ राइसाब कोई नहीं है नहीं है यह सवाल आप से हैं क्रिश्वार्ण राय के घर पर कल जो है आतिश-बाजी हुई थी जी देखिए काफी जगा पर आतिश-बाजी कही जगा हुई है सही बात है कल मैं खुद मौम्दाबाद में था कही लोगों ने आतिश-बाजी की है कही लोगों ने मिठाईया खिलाई है तो यह तो अभी वेक्ति की आजादी है अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है पुरुहांचल का अगर आम जन मानस तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं एक नजरिया कुछ और भी है कि कुछ लोग इनको देवता मानते थे एक नजरिया यह है कि कुछ लोग इनको आतंकी मानते थे अब तो ये तो नजरिये पे डिपेंड करता है जो लोग इनसे पेड़ी थे, जो लोग इनके सताय हुए थे जो लोगों के इन्हों ने धर उजाड़े थे मुझ जटे परिवारों के उन लोगों ने ये माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए खुशी का पल है भगवान ने ऐसा एक दिन दिया भगवान के दरबार से ये फैसला आया कि हाट अटैक्सिंग के मृत्य हुई है तो लोगों ये पिदा जी के हत्या हुई थी तो इन्हों ने अपके घर से एक फोर्टी सेवन चलाया था आप लोग ने तो कोई प्रश्म नहीं किया उसमें से उनके घर पे एक फोर्टी सेवन चली थी ये पुलिस के डियरी में लिखी हुई है देखिए साब अगर गुनेगार व्यक् परिवार मांग कर रहा है एक अरजी उन्होंने कोट टक में लगाई थी जेल से के मुझे रोज जहर देके मार दिया जाता है जेल से रिपोर्ट तलब किया जाए मगाया जाए कोट ने आदेज दिया था जिल प्रसाशन को कि आज उनका रिपोर्ट पेश किया जाए जेल आ एक परिवार का बेटा तो यहां भी बैठा है ना कुछ बहुत के आज दर्द हो रहा है वारिस भाई आज आपको दर्द हो रहा है कि पटाके पूप आप निये कञाधत है वी निये किहा है वो हो बात कर रहे है मुख्तार अनसारी से और उस ऐसान हचा मैं तो हमेशा से नापसंद कर था हॉइभ वह आपक रपी कानून का को अलंगन किया है किक ए तो लुट नियायद इस अदालत है जापन का केश भी चल रहा था वह इसी हतियाओं के लिए जेल के अंदर थे जेल में उनको इस तरह से रहे यह कहां का लिया है यह कौन से अब कर रहे लूज कर रहे यह बलतिन आया चैना को बचाने की कोशिश की गई सब्सक्राइब लगा रहे हैं यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है तो उसमें सुनिये जेल में मारा गया दूसरा इतने लोगों को परिशान की परिशान किया कि उपर वाले ने बुलाया बड़ा अच्छा किया तेकि रुबिका जी मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूं मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दोराय नहीं है किसी ने कहा कि समवैधानिक रूप से वह चुनकर क्या है इससे कोई इ इसे गुंडों को पालना राजनीतिक पार्टियों के मजबूरी होती है ठीक है आज उनका इंटकाल हो गया इसलिए जबरदस्ति हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेत्रत्व कर रहे थे ये कोई जरूरी नहीं है ये नेरेटिव सोशल मीडिया पे इसे मदद करने वाले बहुत सारे लोग है लेकिन आप सर्फ मदद कर रहे हैं लोगों कि इसके एवज में जो आपने एक गुंडाराज बनाया था यूपी में गुंडाराज स्थापित करने मुक्तार अंसारी का बहुत योगदान रहा है समाजवादी पार्टी के प्रवक लपेट नहीं बोलेंगे लेकिन मैं बोल सकती हूँ क्योंकि मुझे किसी राजनीतिक पार्टी से लेना देना नहीं है आज आप यहां भाजपा नहीं आई हो सकता है कि कल कोई और नेता नहीं है क्योंकि इस मुद्दे पर बोलना बहुत समवेधन शील विश है यह ऐसा कहीं कोई न कोई समीकरण बिगड़ते हैं लेकिन मेरे और आपके जैसे लोगों का जो जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते आस्पिरेशन नहीं है हम क्यों चुप रहें ये बोलने में मुखतार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का चुनाव लड़ा चुनाव ल साथ की ये संयम तभी आ सकता है जब आपने सालों से दशकों से उस दंश को जेला हो हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं आज समाजवादी पार्टी के कोई भे नेता हूँ या एयम से बैठे हुए हैं वारिस भाई ऐसे हम लोगों की बहुत अच्छी बात होती है ना फिर भी कह रही हूँ चाहे वो वारिस भाई हो वो अनुराग जी हो या वो अखिलेश यादव हो वो आज पियूश राय जी के साथ नजर कैसे मिला पाएंगे वो सीधा सीधा जवाब नहीं देंगे इनको क्योंकि गलती है और इस गलती को लोग माने या न माने ये हमा पाक में आए कर रहे हैं क्या बोलेंगे उसमें अटकले लगाना एक अलग विश है अगर आपको इता यकीन है कि अल्ला का इंसाफ हो रहा है अल्ला सुभानोंतरा नियाए कर रहा है तो नियाए होने दो ना बतौर नेता आप एक दुस्ये के उपर खुब कीजिए उससे मे देरा लेना देना नहीं है लेकिन जो सचाई है उसको सुविकार करना सीखिए कोई जरूरी नहीं है कि हर बार समाजवादी पार्टी को यह आपके आपकी मजबूरी नहीं है मुक्तार अंसारी के डेड़ बाड़ी को इस वक्त बांदा से गाजीपूर की तरफ ले जाये जा रहा है कल सुबह उन्हें सुपूर देखाक किया जाएगा लेकिन कई ऐसी राज़नितिक पार्टिया हैं जो कह रही है कि यह मौत नहीं यह एक हत्या है और इसी पर आज बहस भी हो रही है कि माफिया में क्या वोट दिखता है यह एक सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अनुराग भदोरिया हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्री प्रवक्ता मौझूद है AIMIM के राश्री प्रवक्ता फेशे से वकील वारिस पठान हमारे साथ मौझूद है शुबरास्ता जी जो कि राजनितिक विशलेशक है हमारे साथ मौझूद है और सतीश केसिंग सहाब सीनियर जॉनलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रहे है अनुराग जी मैं कि चाहती हूं वहाँ से शुरू हो शुबरास्ता और वारिस भाई ओबाटि आपको मैं अपने तो कहा क्या प्लिटिकल इसमें स्ट्रिटमेंट नहीं है आपको कोई लेना नहीं आपने कहा लगने कि टीका ऻरा का इंस्वरें विल्टू मैं दुल्कुल आपसे मेरे दिन साब का इंतेकाल हुआ अगले रमजान के अंदर इसका हुआ यूपी के अंदर यक्तिक हिमत साथ का उनके बाई का इस रमजान में इनका हुआ और मैं यह बता रहा हूँ बार-बार के वो खुद बोर रहे थे उन्होंने खुद ने चिट्टी लिखी दी जेल से जस साब अगर कोई गुने आरे फासी दो लेकिन जेल में अगर अगर अगनी सेफ नहीं है तो सुपराश्तर मुझे बताओ का अगनी सेफ रहेगा तो यूपी के इंदर ही सब हो रहा है तो यूपी के अदर यूपी के जो पॉलिसी है मिट्टी में मिला देंगे तो क्या आप सुच आपकी है मैं अपकी बात कितरी पेशेंटली सुन रहा था पता है आपको पूरा ध्यान समयन आपके अपके अलफास कुसमा तो यूपी आपकी बात सुनकर के आपको काईदे कानून से जादा बरोसा होगी कि बिट्टी दिलाउगावली पॉलिसी के ओपरे नहीं तो यहीं है है मैं तदे के अब मैं चाहते हैं इसका जवाब इसका जवाब भी एक पुत्र है जो ने अपने पिता अपने पिता है को खोया उनकी बात पर वारिस जी ने बिना स्टेटमेंट दिये मुखतार अंसारी की फैमिली पे एक लंबा चौड़ा आख्यान दिया मैं इसलिए इनको बीच में रोका इसलिए नहीं रोका कि ये मेरी तर्कों का जबाद दे रहे थे दूसरी चीज में आपको कहना चाहती ह जो लासमेनों परकार आप एक नियूरा लक्तुस का इंत है मेरी पूरी सानुबुती है उत जाओ देघे में वह ओंम दर्दी है वो दिखता नहीं है वारिस बारिस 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 बोलु ना तो मैं पोलिटिकल कम्यूनिकेशन सी देखती हूँ और आपका आप किस बात पे चुप रहते हैं, किस बात पे लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को म्यूट करते हैं, सब के राजनीतिक माएने होते हैं आपने कृष्णानंद राय जी पे प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा, एक शब्त आपके मुख से निकला, आप जनरलाइज करके भले ही कह दे, आपने नहीं कहा उनकी बात पर, मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं, मुझे समाजवादी पार्टी से कोई लेना देन करता है, वो ग्रामर चेंज हो सकता है, डिसकनेक्ट हो गही है शायवो, हम दुबारा संपर करने ही कोशिच करेंगे, वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है, अनुराग भदोरिया भी कुछ कहना चाहते है, अनुराग जी, सीदा सा सवाल है, अभी क्यों राजनीती करना भारते जनता पाटी क्यों राजनीत करती है, मैंने गलती से जितेंद्र आदब को गोली लगी, बैड पे है, उसके दो बच्चे परिशाने, उनको भी इस्टूडियों में बलाके कभी सुनवा दीजी न, जनता को, किस परिशानी से गुजर रहे हैं, कभी विवेक तिवार को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में, याद है आपको लखनों के अंदर में, क्या गुजरू उसके परिवार के उपर में, वो इनकाउंटर क्या था पुलिस ने जो गोली मार दी ठोक के यहां पर गोली मारी थी, पूरा परिवार वरवाद हो गया, फिर पत्री ने सुसाइड कर लिया एक के बच्चे बरबाद हो गए तो हम यह कहना चाहते हैं कि देश में न्याय देलिक न्याय पालिका है यह और न्याय पालिका पे हमें सब को विश्वास है लेकिन लगातार लगातार उस प्रफिश जगीना का नाम क्यों गूल यह यह बड़ा सबस्क्राइब क्यों नाम क्यों लिए विनोट कुमार सिंग को नाम क्यों ले लिजेए ले लिजे क्या दिक्कत है उसमें यह जब तो हमने का पुलाना चाहता हूँ या पराकर हरा राधके सवति परचे परालिका यह सकते हैं करना बाक्या है जिसे विकास उफिव mogę की नहीं होई यक बोलना चाहता हूँ कि यह आखिर क्यों, बहु न्याय गिरास्ट मैं है, उसको कोट तक पहुचाना ये जिम्मेदारी सरकार की होती है, कोट उसको जो भी सजा दे, फासी की सजा दे, जीवन कारवास दे, कोट की जिम्मेदारी है, लेकि जब एक जो जेल में बंद है अपड़ा दिया और बार बा सब्सक्राइब नहीं पर उठ रहा है तो अस्पताल में नहीं था वो इलाज नहीं यह बताई यह निए कब हुआ कब कितने दिनों से मांग हो रही है तो यह प्रशासन की जिम्मेदारी पहले से बढ़ जाती है जादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंद है और उसको लग रहा है कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है तो पहले उनका इलाज हुआ 14 घंटे वो अस्पताल में रहे उसके बाद उनको चुक्ती मिली फिर वापस उन आप यह कह रहे हैं आप यह आप यह हैं कि जंगल राज अभी आ गया है जेलों में अगर हत्या होने लगे तो जंगल राज आ गया है समझ लीजिए हाँ या ना पहले जवाब दीजिए हाँ या ना बिल्कुछ जेलों में अगर हत्या होगी तो जंगल राज कहलाएगा लगातार हो रही है तो फिर आपके टाइम पर जो हत्याई हुई है जंगल राज वो नहीं था मैं आपको आकड़े बता दू अरे आप क्या रहे हैं कि जब अत्याई हो रही है तो जंगल राज आप अचानक तो नहीं यह आकड़े चला रही है अरे मैं इतनी जेर से चिला रहा हूं जितने आदब पर देश में कस्टिडी में जो मौत हुई है ना 2012 से 2017 कितनी यह जानते है 66 है और साल 2017 से 2023 सिक्यावन है आप यह बताईए ना मैं लडखडा नहीं रही हूं आपके टाइम पर ज्यादा का स्टोडियल व्यत हुई है तो इसका मतलब जंगल राज आपके वक्त ज्यादा था ना आकड़े बोलते हैं मेरे पास वक्त नहीं है सार वक्त नहीं है अपने इनके टाइम को चुपाएंगे और इनके टाइम को कहेंगे बरबाद अरे अपना भी तो जहाक लीजिए ना और रही बात वहां पर जहर दिया गया है कि नहीं आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहां पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वह सलाख हो के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस बीच जो सवाल हमने पूछा इंडिया की जनता से के माफिया की मौत पर मातम क्यूं 77% के कहते हैं वोट बैंक के लिए 77% कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसद आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया देखते रहिए गुण्श अब आप सोचिए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनाउ से लेकर पूरवांचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहुबली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े फाटक को पूरे पूरवांचल के सियासत का मरकस बना दिया केंद एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बलकि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकता खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रहれた ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में सम्मान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवाद अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेड बॉडी को बांदा से गाजी पुड ले जाए जा रहा है उस शक्स का नाम मुक्तार अंसारी पैसट केसे में नाम आज केस में सजा दो दो मामलों में उम्र कैब और पिछले खरीब 18 साल से सलाखों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुतबा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से गाजीपूर के आसपास के लाकों में मुक्तार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साथ साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुक्तार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी के बांदा से 112 किलोमीटर दूर बैठे कॉंग्रिस नेता पप्पू यादव समेट विपक्ष के कई नेता माफिया की मौत को हत्या बताकर सियास्त चमकाने की कोशिश कर रहा है ब्यार की राज़ारी पटना में पूर्व उपमुक्यमंत्री तेजस्फी यादव को भी मुक्तार की मौत में साजिश दिख रही है तेजस्फी ने बकाइदा सोचल मीडिया पर पोस्ट करके लिखा कुछ दिन पूर उन्होंने शिकायत की थी के उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी गंबीरता से नहीं लिया गया प्रथम दृष्टिया ये न्यायोचित और मानविय नहीं लगता सम्विधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्र मामलो और घटनाओं पर स्वतह संग्यान लेना चाहिए सियासत बिहार से शुरू हुई उत्तर प्रदेश तक पहुची विपक्षी नेता कहां चुप रहने वाले मुक्तार अंसारी की मौत पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर दिया अखिलेश ने अपने पोस्स से ठाने में बंद रहने के दौरान जेल के अंदर आपसी जगड़े में बीमार होने पर नियायलाय ले जाते समय अस्पिताल ले जाते समय इलाज के दौरान जूटी मुटबेड दिखाकर जूटी आत्महत्या दिखाकर किसी दुरगटना में हताहत दिखाकर ऐसी सभी संदिक्द मामलों में सरवोच नियायलाय के नियाय धीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए ये उन्होंने लिखा यूपी में खानून व्यवस्ता का शुन निकाल है इस पर उन्होंने समाप्त किया यूपी बियार की सियासत में माफिया मुक्तार अंसारी की मौत पर सियासत हो रही थी उधर सवाल हैडराबाद से भी उठाए जा रहे थे असादुदीन ओवेसी भी पीछे नहीं रहे अब मेरा कहना ये है और हमारा मानना ये है कि नयाएक जाज के आदेश दे दिये गए हैं इंतजार कीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन उससे पहले इस तरीके के बयान क्या माहौल खराब करने की दिशा में काम नहीं है आज इस बैस में हमारे साथ सारे खास मेहमान जो शामिल हो रहे हैं उनसे आपका तारूप करवाना चाहती हूँ शुरू करते हैं गूज AIA MIM के असदुदीन OVC आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे थे हमारे साथ अनुराग भदोरिया साहब भी जुड़ चुके हैं जो कि राश्टि प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के इस वक्त आपको स्क्रीन पर शुबरास्ता भी नजर आ रही है जो कि राश्रितिक नजर आ रहे हैं जो कि वरिश पत्रकार है और हमारे साथ दो और खास महमान यहां पर जुड़ने वाले हैं आप जानते हैं कि यूपी में क्रिश्णानंद्राई की हत्या ने सब को चौका दिया उनके परिवार के सदद से भी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं मैं डिबेट की शिरुवात करूंगी लेकिन उससे पहले प्यूश राय क्रिश्णानंद्राई की बेटे इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं मैं शिरुवात करूं उससे पहले आप सभी से एक सवाल पूछ लेना चाहती हूँ यानि दर्शकों से आप अपन की मौत पर मातम क्यों वोट बैंग के लिए कानून व्यवस्ता के लिए या पता नहीं यह तीन आपके सामने आप्शन है वोट करते रहे आखिर में रिजल्ट अनाउंस करूंगी क्रिश्णान राय के बेटे प्यूश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबसे पहले शु जो यह मानते हैं कि यह हत्या है मौत नहीं है जी रुबिका जी नमस्कार आपके चैनल के माध्यम से अपने मुझे बताया कि ऐसे दो लोग है जो इसको मौत की स्टेडी में ला रहे हैं देखे यह निश्यत तोर से एक जाज का विश्या है पोस्वाटम की रिपोर्ट अभ हम लोगों ने दो हजार पांच में आधरनिया मुलायम सीम यादोजी से भी रखी थी जिस पर उन्होंने सरासर ऐसी जाच कराने के लिए मना कर दिया था उस समय के तक कालीन मुख्यमंतरी थे अधरनिया मुलायम सीम यादोजी और उन्होंने मना कर दिया था किसी भी निया कुछ रिखिए गया गया इन अंकी नियत में क्या बदलाज है और आज के सरकार tylko देदी गे अजन की मागों का परिवार किया कि जानल देती गई फि सम्मॉटम कि बात है उसमा ऩौन की रिपोर्ट भी जैसे ड़ोग बता रहेंड है कुछ दिरमें ही सामने सब के साहें पोःस्माटम मेरे पिता जी की भी हुई ठी, उस समय हम लोगों ने जाच के लिए मांगा, नहीं दिया गया, उस समय हम लोगों ने CVI जाच के लिए मांगा, नहीं दिया गया तो आखिर इस तदीके के राजनीत में दोहरा जो चरित रहे, अगर इन माफियाओं पर हम अपने दोहरे चरित को दिखाते रहेंगे, तो ऐसे छोटे मोटे गुंडे बड़े से बड़े माफिया बंगते रहेंगे. आपने एक बहुत बड़ा फैक्ट यहाँ पर देश के साब ने रख दिया, उसी फैक्स के साथ मैं डिबेट की शिरुवात कर रही हूं, प्यूजी बनाए रहे येगा, अनुराग जी, नियाएक जाज की मांग हुई, मांग पूरी कर दी गई, एक माफिया की हत्या है, कि मौ आप देख रहा था कहीं, बुलाया मैंने वो नहीं आए, क्यों की मूँ छुपा रहे है, जवाब नहीं है ना, आज मैं राजनीती नहीं कर दी ओना, जो सवाल आपसे पुछे हो उसका जवाब दीजिए, नहीं नहीं नहीं, आपने ये काम पहले कर दिया, आज मैं पूरी अब मैं टूके हो, आप मुझे ये बताए, मुलाय म सिंह यादव ने नयाई जाच की मांग की थी, क्रिष्णा नंज राई के बेते ने परवाड में, क्यों नहीं माने आपने, क्यों नहीं माने आपने, अब सवाल हो गया, आप बतादिए भी जेई परवक्ता क्यों नहीं मैं सवाल पूछ रही हूं मेरा बीजबी से कोई वास्ता नहीं है लेकिन मैं सरकार से सवाल पूछती रहूंगी अभी आपकी सरकार 2005 की क्यों नहीं नियाए जाच के आदेश माने मुलाइम सिंग यादव ने हाँ या नामे जवाब दीजिए अरे आप एक सवाल पांच बाद सवाल मत पूछेंगे आप बीजेपी वाले क्यों नहीं आए आप पत्रकार की तरह आप पत्रकार हैं मैं सवाल पूछें सवाल का जवाब दीजिए जो बीजेपी आज आई नहीं है मैं जनता के सामने बीजेपी वाले को पूछ रही हूं आप से जिए आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए अनुराग जी बहुत हो गया मैं बर्दाश नहीं करों नए दिस नोट ड़न ने आप आप आपको लगाएं ते लाइटी आप ये ड्रामा करते रहेंगे और ये ड्रामा में बर्दाश करते रहूंगे मैं तो यह मुझसे बात कीजिएगा मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूं अपरदार जो आपने मेरे इंटेग्रिटी पर सवाल उठाया है अपने गिरेवान में जाकिए अपने गिरेवान में जाकिए बेश शर्मी मेरे साथ मत करना आरोराग भदोरिया मैं पहले बता रही हू मैं एक बार बरदाश करूँगी दो बार बरदाश करूँगी हर बार बरदाश नहीं करूँगी आप घटिया अपनी राजनिती अपने पॉकेट में रखिए मेरे उपर आरोप मत लगाईए आपके पास कोई अगर प्रूफ है तो मुझे बताईए घटिया आरोप मुझे मत लगाईए मैं किसी पार्टी की प्रवक्ता नहीं हूं मैं सवाल पूछूंगी आपको कंपन होती है तो होती रहे सवाल पूछना मेरा काम है और जवाब आपको देना पड़ेगा आपको मेरे सवालों से डर लगता है इसलिए आप इदर उधर करने लगते हैं पिर बता अनुराग बदोरिया, this is the last time, वरना कोई बात नहीं, आप मेरे शो में मत आईएगा, लेकिन बार बार मेरे उपर इस तरीके के आरोप, मत लगाईएगा, मैं बर्दाश नहीं करूंगी, क्लियर, आरे आपको जिसको जो बोलना है कीजिये ना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बीजेपी से पूछिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरी इंटेग्रिटी पर सवाल मत उड़ाईएगा, अनुराग बदोरिया, मैं आपको लास्ट बॉर्निंग दे रही है, डूराग बदोरिया, मिस्टर अनुराग बदोरिया, मैं तेलिग रही है, इस आप यहां से निकल जाएगे, देवेट से चले जाएगे, मैं किसी भार्तिय जलता पार्ती को नहीं बचारी है, मेरे सवाल कर आप दीजी आप, जैसे में बोलना सुन अच्छान तो आम उझे आप मेरे उपर सवाल नहीं उठाएगे, जो बोलना है, बोलना है, बोलने तो दिजा ना, आप ने चिला लिए, तो भूलने दीजे, तेके भारती जनता पार्टी आज इसलिए नहीं आई है, क्योंकि भारती जनता पार्टी जे पूछता, कि पुस्पेंद यादव का में, जिम इंस्ट्रेक्टर था वो, उसको गोली लगी, बैट पे लेटा है, पुलिस वाले जिन्होंने मा इंकाउंटर किया था, बाद में हम लोग उने हल्ला मचाया, पुलिस गिर्फतार हुई, एक पुलिस वाला जेल में, आज भी बैट पे लेटा है, दो बच्चे हैं दूसरा बता दूँ, जिसका इंकाउंटर हुआ, उसकी पत्नी ने बाद में आत्मत्या कर ली, कोट ने नियाई काईश दिये थे, बाद में उसकी पत्नी ने भी आत्मत्या कर ली, क्योंकि नियाई नहीं मिला, यह है उत्तर प्रदेश, जिसकी बात करना है आप, आज मुक आपकी सरकार ने क्या हश्र किया था इस शक्स का ये खुद अपनी जुबानी बोल रहे हैं चलवाइए शैलेंडरी सिंगी बाइट उस समय मैंने लाइट मचीन गन रिकवर की आज तक उत्तर प्रदेश में के वल एक ही रिकवरी है ने उसके पहले कभी हुई ने बीस साल हो गया अब तक हुई है और उस पर पोटा भी लगा है क्योंकि पोटा एक्जिस्स करता था तो मैंने स्टैंड लिया उसके नहीं ये ग आई जी जोन जो थे उनका ट्रांसपर डिया जी रेंज का ट्रांसपर सब्सक्राइब हमारे थे उनका ट्रांसपर और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद ही है सतीष जी सुना आपने ये किसी और नहीं ये एक एक्स स्टीएफ के कर्मी ने जवाब दिया है देखिए जब अपराधियों का आप महिमा लगाते हैं अपराधियों का जो माफिया है और सारी सत्ता जो है सारी पार्टियां अगर उसका भोडबैंग की द्रिश्टी से इस्तेमाल करती हैं तो अपराध का जो है ना आप अपने ढंग से उसका एक ब्याख्या दे देते है ऐसा मेरा मानना है क्योंकि जो रेपिस्ट है वह भी नेता हो जाता है जो अपरादी है किसी जाती का वह बहुत बड़ा हिरो हो जाता है कोई धर्म का बहुत बड़ा हिरो हो जाता है सवाल यहां पर यह नहीं है, रुबिका जी, सवाल यहां पर दूसरा है, कि इस देश में नियाईक व्यवस्ता, जो अपना कारिपाली, जो प्रसासनीक व्यवस्ता है, उसमें कोई भी सवाल खड़ा होता है, विश्वासनियता का, तो जिस प्रकार के जाट के आदेश दिये है वह जात पूरी होनी चाहिए जैसे मांग की गई कि भाई अब आइसा था नहीं एक भाई जेल में संद्यहास्पत द्रिष्टी से में स्थिती में मौत हुई है यह उनका कहना मैं नहीं कहता कि हो सकता है वह हार्ट अटेक से मर गए हो लेकिन इस से कोई मतलब यह दोनों दो आपको दिया है ना चाहिए वो कितना ही बड़ा दुर्दान अपरादी क्यों ना हो उसके हुमन राइट को सर्वो पर ही रखा जाना है बिलकुल यह क्लारिटी है लेकिन आप यह मान कर चले अब तक तो जांच नहीं हुई है जांच के आदेश तक नहीं आते आपने यह मा बढ़े बड़े लीडर अगर ऐसे रूबिका इसमें क्या है ने कि लीडर बोथ साइड दोनों तरफ के लोग एक तरह बहुत खुशी मनाई जा रही है कि एजिब नहीं उनका इदम नेटरल ही मौत था इसलिए वो मतलब उसका एक विक्ट्री किया जा रहा है दूसरे अब यह है कि आप यह कह रहे है कि हत्या है तो कैसे आप कहई रहे है किस बिना पर कह रहे है नंबर एक पार सीधी सी बात है कि विसोस नियता जो भी विवस्था है उसकी रहनी चाहिए इसमें अगर आप वोट बैंड की दृष्टी से आप इधर या आप उधर तो इस लेकिन इसके बाद भी यह इंपोर्टेंट है कि अगर उसकी मौत संध्यास्पद हुई है वो एक बांदा जेल के भीतर हुई है उनके किन और कित का आरोप है तो उसमें दूद का दूद का पानी होना चाहिए जो आप कह रहे ही पहले है अगर मारना इंथा तो अस्पिताल में ले जाकर क्या इलाज करवाया जाता अगर ऐसे हत्या करनी थी तो आपने भी देखिए वारिस भाई आप तो वकील हैं पेशे से कितने जेल में जो है कस्टेडी में खतम हो गया अगले दिन खबर बनी किसी को रातो रात पता नहीं च चीजे यहां पर मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले तो एक कि अक्तार अन्सारी साथ का होना एक दुखत बात है इन्ना लिल्लाह वे इन्ना इल्लाह रजून और हम इस दुख की घड़ी में उनके परिवार वालों के साथ खड़े हुए हैं अब एक इत्फाक भी है कि पिछ को जहर दिया गया मुक्तार अन्सारी वे खुद ने जेल से लेटर लिखाता है कि मुझे रूस थोड़ा थोड़ा जहर दे के मार दिया जाता है जजस साब ने रिपोर्ट मंगवाई थी आज रिपोर्ट पेश होनी थी आज बगर उनका इंतिकाल हो गया येस्ट्रेडे कल तो यह भी सारी चीज़ों को शंका देता है उनके बेटों ने मांग किये मुक्तारं सारी के बेटे ने मांग किये के एमस के डॉक्टर द्वारा उनका पोस्अ किया जाए उनको शायद यहां के डॉक्टर लोग दिखा रहे के कार्डियक अब बात नमबर टीनों जेल कस्टड़ी में थे अब इंसान अगर जेल में भी सेफ नहीं है तो कहां सेफ रहेगा उत्तरप्रदेश में अच्छा बारत वापने देखा तीक साप और उनके भाई को जेल से लेकर आए मार दिये अब मुक्तार अंसारी जो जेल में उसकी इस तरह से एक सिस्पीशियस द्रित के अंदर हुई है यह तो सब बोल रहे हैं अब इंक्वाईरी बेटी है अब इंक्वाईरी का रिजल्ट क्या आए गए तो आपकों को सब को पता चली जाएगा ले सब्सक्राइब के घर पर कल जो है आतिश बाजी हुई थी जानकारी के मुताबिक पर आतिश बाजी हो रही है लेकिन वह आतिश बाजी कही जगा हुई है सही बात है कल मैं खुद मौमदाबाद में था कही लोगों पर आतिश बाजी की है कही लोगों ने मिठाईया कहलाई है तो यह तो अभी वेक्ति की आजादी है अगर हर वेक्ति इस वेक्ति को अगर एक आतंकी के रूप में देख रहा है पुरुआ चल का अगर आम जन्मानस तो हम और आप तो इसको बदल नहीं सकते हैं एक नजरिय कि आए है कि कुछ लोग इनको आतंकी मानते थे अब तो यह तो नजरिये पेड़ी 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 थे जो लोग इनके सताय हुए थे जो लोगों के इन्हों ने धर उजाड़े थे मुझ जहते परिवारों के उन लोगों ने यह माना कि नहीं भाई हाज हमारे लिए हो सकते हैं पर हम उनको जा कि यह क्यों कहें कि आप आतिशबाजी मत करिये जब मेरे पिदाजी के हत्या हुई थी तो इन्हों ने अपके घर से एक फोटी सेवन चलाया था आप लोग ने तो कोई प्रश्म नहीं किया उसमें से उनके घर पे एक फोटी सेवन चली थी यह प रेश से किसी की जान चली गई है किसी की देट हो गई है परिवार मांग कर रहा है एक अरजी उन्होंने कोट अटक में लगा ए ती जैल से के मुझे रोस जहर देके मार दिया जाता है जेल से रिपोर्ट तलब किया जाए, मगाया जाए, कोट ने आधेश दिया था जेल प्रसाशन को के आज उनका रिपोर्ट ылब की किया जाए जेल आज रिपोर्ट पेस करना वाली थी और करुम का इंतिकाब हो जाता है परिवार का बेटा दो गिन पहले मिलने जाता उसको मिलने नहीं दिया जाता परिवार का एक बेटा तो यहां भी बैठा है ना वो कह रहे हैं आपको दर्द हो रहा है वारिज बाइब आज आपको दर्द हो रहा है यह जो विदायक है ना आयोध्या वाले और दूसरे यह गोसाई गंज के जो अभैसेंग वह बात कर रहे हैं मुक्तार अंसारी से और वो क्रिश्नारंण राय की मौत का शैद जो है संदेश दे रहे हैं और मुक्तार अंसारी कह रहे हैं मुझे कोई दुख निए बड़ा अच्छा हुआ मैं तो इस आत्मी को पसंदी नहीं करता था मैं तो हमेशा से इसको ना पसंद करता था अब वो भी आतिस बाजी हुई थी वहां पर यह कि अगर उनने कोई गुना किया है कानून का कोई उलंगन किया है किसी की हतिया की है तो कोट नियायदिश अदालत है जापर उनका केस भी चल रहा था वो इसी हतियाओं के लिए ज हम तो बचा रहे हैं इलाज कर रहे थे शुबरास्ता यह दो नेरेटिव जो है वो दोनों को सेट कर रहे हैं बुलिटन आया ना मेडिकल बुलिटन आया बेहोशी की हालत में और उसके बाद उनको बचाने की कोशिश की गई नहीं बच पाए जिस पर बीती है वो आप जो रहे हैं जो उनके साथ रोज राप्ता में थे यह बिल्कुल वैसी वाली बात अभी हो रही है तो उसमें सुनिये उसमें स्टेट्मेंट ऑफ दक को एक्यूस जैडवी से बल हो जाएगा तो हमीश्य और मुदी देल चलेंगे अगर इस कानून के अंदर स्टेट्मेंट को देता है जो पुलीस कस्ट्रेडी में अगर 164 के इंदर स्टेट्मेंट हो गया उनको भी कुए कि उसके स्टेट्मेंट में पखला हुआ है अगर दे दिया तो हो गया कमाना भी बहुत बला लफ़ना हो जाएगा बारिस बारें आप मुझे शुबरास्ता जी दो टाइब के मैं दो तीन बातें बिना लाग लपेट के कहना चाहती हूं मुखतार अंसारी एक सफल नेता थे इसमें कोई दो रहा नहीं है किसी ने कहा कि समवैधानिक रूप से वो चुनकर क्या है इससे कोई इंकार नहीं कर रहा है लेकिन क्या वो एक अच्छे नेता थे क्या उनकी साफ थी इस बात पर अगर हम चर्चा करेंगे तो दो तीन बातें बहुत सपश्ट हैं यह मुखतार अंसारी हो या शहाबुदीन हो ऐसे गुंडों को पालना राजनीतिक पार्टियों के मजबूरी होती है ठीक है आज उनका आज उनका इंतकाल हो गया इसलिए जबरदस्त हम उनके लिए रोमैंटिसाइज करें उनके जिस समय वो नेत्रत्व कर रहे थे यह कोई जरूरी नहीं है यह नेरेटिव सोशल मीडिया पर लगातार चलाया जा रहा है कि फलाना विधवा थी उनकी बिटिया की शादी थी तो मुखतार अंसारी जीने मदद कर दी ऐसे समाजवादी पार्टी के समर्थक हों या समाजवादी पार्टी का जो मुस्लिम तुष्टी करन अंगल रहा उसको समर्थन करने करने बाले कुछ और नेता रही हो वह इस बात को बिना लागलपेट नहीं बोलेंगे लिकिन मैं बोल सकती हूँ क्योंकि मुझे किसी如何ist Each Part से लेना देना नहीं है आज आप केहां भाजपाने यहां आई हो सकता है कि कल कोई और नेता नहीं है क्योंकि इस मुद्दे पर बोलना बहुत समवेधनक्षील विशएई यह कि बोलने के बाद कहींन कहीं कोई निधा η्वर कद कर दो का उर आपके जैसे लोगों का जिनका कोई राजनीतिक जिसको कहते है आस्पिरेशन नहीं है, हम क्यों चुप रहे हैं ये बोलने में, मुक्तार अंसारी जब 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 उन्होंने विधाई की का चुनाव लड़ा, चुनाव लड़ने के बाद जो जो चीजें हुई उनके उनके ख्रेत्र में एक तरह से वो उस दंश को जेला हो, हम इस बात को कैसे नजर अंदाज कर रहे हैं, आज समाजवादी पार्टी के कोई भे नेता हो, या AIMA से बैठे हुए हैं, वारिस भाई ऐसे हम लोग की बहुत अच्छी बात होती है, ना फिर भी कह रही हूं चाहे वो वारिस भाई हो, वो करके कहा गया कि ऐसा हो रहा है कि रोजे में ही ऐसा हो जा रहा है, अब आप एक नारिटिव अगर सेट करेंगे वारिस भाई तो दूसरा नारिटिव मैं भी दे सकती हूं, कि खुदा का नियाय है, अल्ला पाक नियाय कर रहे हैं, क्या बोलेंगे उसमें, अटकले लगाना एक अलग विश है, तो होने तो नियाय फिर काम है, अगर आपको इतना यखीन है, अल्ला का इंसाफ हो रहा है, अल्ला सुभानों तरह नियाय कर रहा है, तो नियाय होने दो ना, बतौर नेता, आप एक दूसरे के उपर खुब कीज़े, उससे मेरा लेना देना नहीं है, ल मुक्तार अंसारी के डेड़ बॉडी को इस वक्त बांदा से घाजीपूर की तरफ ले जाय जा रहा है, कल सुभे उन्हें सुपूर देखाक किया जाएगा, लेकिन कई ऐसी राज़नितिक पार्टिया हैं जो कह रही है, कि ये मौत नहीं, ये एक हत्या है, और इसी पर आज बहस भी हो रही है, कि माफिया में क्या वोट दिखता है, ये एक सवाल है, जिसका जवाब देने के लिए अनुराग भदोरिया, हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्री प्रवक्ता मौझूद है, AIMIM के राश्री प्रवक्ता, पेशे से वकील, वारिस पठान हमारे स साथ मौझूद है, और सतीश के सिंग सहाब, सीनियर जोनलिस्ट आपको इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, अनुराग जी, मैंने व्यूर से वादा किया था, कि शुबरास्ता और वारिस पठान के बीच में कुछ तरकों को लेकर इस वक्त बहस चल रही थी, पहले मैं मैं चाहती हूँ कि वो राउंड क्लियर हो जाए, और फिर अनुराग जी, मैं आपका रूख करूँगी, ठीक है, जहां बात खतम हुई थी, मैं चाहती हूँ, वहाद से शुरू हो, शुबरास्ता और वारिस भाई, ओवर टू यू, वारिस जी पो मेरे कहने से कुछ आपत मेरे से बहतर जानने हो, अला अल्ला है, उसने जिसको भी, मैंने तो एक इतिफाक दिखाया था, कि उस रमजान में शाबुदीन साब का इंतिकाल हुआ, अगले रमजान के अंदर इसका हुआ, यूपी के अंदर यतिक हिमत साब का, उनके बाई का, इस रमजान में इनका उनका बेटा जो दो दिन पहले उनको मिलने गया, उसको मिलने नहीं दिया गया, उन्होंने कहा कि मेरे वालित को जहर दे के मारा जाता है, उनको रोकिये, उनको रोकिये, जेल से ट्रांसफर करिये, दुसरी जगह पर बेजिए, कोट ने आज रिपोर्ट बगाया था, उस हिसे अधर ही सब हो रहा है। तो यूपी के अधर योगी जी का पॉलिसी ए विट्टी में मिला देंगे। क्या आपको पाध कितरी पैशेंटी सुन रहा था पता है। था अपको पुरा ध्यान गली आपको अलखा नहीं प्रू definis आइड है तो अगर किसी के बद मशिंगर मिला है तो कानू सजा देगा वारेज भैष बाईर गयर इस तरह से इस इस तरह दो हमार का इंसाफ है जवार इन का इंसाफ है बताएज बाता की क्यों एक प्यूस्ति आ ग्ला चाहते है इसका बशंध प्यूस्ट डें जोने दिया न अपने पिता को खोया, उनकी बात पर वारिस जी ने बिना स्टेटमेंट दिये, मुकतार अंसारी की फैमली पे एक लंबा चोड़ा आख्यान दिया, मैंने इसलिए इनको बीच में रोका, इसलिए नहीं रोका कि ये मेरे तरकों का जवाब दे रहे थे, दूसरी चीज में करतातां, वारिस जी अंपने हमता खुभा मैं तूक बोला जाहिए बात आख, जकायए नेवाद की का बीच भारिसम्Mus केतागी थे, मुक्ता की परिठे की को घ्री नाे के घराषात पे घंतारको तो तो अससे गों की की बात मैं हुटश की की बातूमें रहे थे सायों मुड आप किस बात पे चुप रहते हैं, किस बात पे लंबा आख्यान देते हैं और किस बात को म्यूट करते हैं, सब के राजनीतिक माएने होते हैं, आपने कृष्णानंद राय जी पे, प्यूश राय जी को कुछ नहीं कहा, एक शब्द आपके मुझस ने निकला, आप जनेरलाइज करके बले ही कह दें, आपने नहीं कहा उनकी बात पर, मुझे योगी जी से कोई लेना देना नहीं, मुझे समाजबादी पार्टी से कुछ बोल रही हूँ, आज के परिप्रेक्ष में कोई भी लीडर हो, कोई भी पार्टी हो, वारिस भा कि डिस्कनेक्ट हो गई है शायवो हम दुबारा हम दुबारा संपर करने कोशिश करेंगे वारिस भाई आपने अपनी बात रखी है अनुराग भदोरिया भी कुछ कहना चाहते हैं अनुराग जी सीधा से सवाल है देखिए मैं अभी क्यों राजनीति करना नहीं मैं सीधा गोली लगी बैड पे है उसके दो बच्चे परिशान उनको भी इस्टूडियों में बलाके कभी सुनवा दीजी ने जनता को किस परिशानी से गुजर रहे हैं कभी विवेक तिवारी को जिसने पुलिस ने गोली मार दी ती रात में याद है आपको लखनों के अंदर में क् इंकाउंटर क्या था पुलिस ने जो गोली मार दी थी ठोक के यहां पे गोली मारी थी पूरा परिवार बरवाद हो गया फिर पुस्पेंद यादब कमे ने बोला जासी में जिस तरह से उसका इंकाउंटर हुआ उसके बाद उसकी बीवी ने आदवत्या कर ली क्या इनके परिवार के बारे में कभी चर्चा नहीं होगी मेरे प्यूजी के साथ पूरी संपथी है यह भी तो परिवार है इसमें परिवार में कभी बात होगी कि नहीं होगी किस तरह से परिवार उजार दिये गए इन परिवार के बात नहीं होगी इनके बच्चों इनके परिवार क पुदीर जगीना का नाम क्यो नहीं लिया? आपने विनोध कुमार सिंग का नाम क्यो नहीं? मिरी मिरी पुरी बात ऑट ले लिजे क्या दिक्कत है उसमें? ले लिजेना मैं तो नियाई के साथ ख़़ा हूं मैं कहरा हूं नहीं कोई वजे लिजेना आप लीज़े अगर आप लीजे लाइब ना पहले बात पूरी तो हमने का नियाय पालिका है कोई भी का लगातार कश्ट्विलेट डेथ हो रही है उत्ना प्रदेश के अंदर में जेल में सुरच्चित नहीं आदमी जेल के बाहर सुरच्चित नहीं इस तरह से बेटियों के स मैं बोलना चाहता हूँ कि यह आखिर क्यों कोई नियाएक हिरास्ट में है उसको कोट तक पहुंचाना यह जिम्मेदारी सरकार की होती है, कोट उसको जो भी सजा दे, फासी की सजा दे, जीवन कारवाज दे, कोट की जिम्मेदारी है, लेकि जब एक जो जेल में बंद है अप अपिटर में ईलाज दिल वाणा, फिर कोट में प्रडूस करना, उसे सजा दिल वाणा, यही तो सरकार का काम है, तो सबस्कार करूंब है, घर जाती जाती है ज्यादा अगर कोई कोई जेल के अंदर में बंद है और उसको लग रहा है कि मेरे साथ यह हो रहा है पहले उनका इलाज हुआ 14 घंटे वह अस्पताल में रहे उसके बाद उनको चुक्ती मिली फिर वापस उनको अस्पताल में बेजा अरे फिर मांगने को तो सामने व वार परवार शंका जाहिर कर रहा था परिवार शंका जाहिर कर रहा था इसलिए सवाल उट रहा है और ऐसा पहुन पे जो बात को रहे है तो गर आप厲害 है जंगल राज है समझ्छ लिजीर अरह पहले जवाब दीजे रहा है बिल्कुछ जेलों में अगर हत्या होगी तो जंगल राज कहलाएगा लगातार हो रही है तो फिर आपके टाइम पर जो हत्याई हुई है जंगल राज वो नहीं था मैं आपको पूरा सुनिया उत्तर प्रदेश में कस्टिडी में जो मौत हुई ह सब्सक्राइब दोजार बारा से लेकर दोजार सत्रा कितनी जानते हैं 66 है और साल दोजार सत्रा से 2023 सिक्यावन है आप ये बताईए ना मैं लडखडा नहीं रही हूँ आपके टाइम पर ज्यादा कस्टोडियल रही है तो इसका मतलब जंगल राज आपके वक्त ज्यादा आपके सवाल अगर जाइज है तो नियाएक जाज का इंतजार कीजिए हम भी कर रहे हैं हर शक्स का यहां पर हक है सास लेने का कोई जहर नहीं दे सकता और अगर दिया है तो वह सलाखों के पीछे होगा हम इंतजार कर लेते हैं लेकिन इस बीच जो सवाल हमने पूछा बैंक के लिए 77 पसेंट कानून व्यावस्ता के लिए 18 और पता नहीं कहने वाले 5 फीसद आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहे हैं गूंश अब आप सोचीए ना एक माफिया जिसका डर ऐसा कि लखनाउ से लेकर पूरवानचल तक से कोई सिर ना उठा पाए एक बाहुबली ऐसा जिसने खाजीपूर के छोटे से इलाके मुहम्मदाबाद के बड़े पाटक को पूरे पूरवानचल के सियासत का मरकज बना दिया केंद एक गुनागार जिसके गुनागा दंश सिर्फ विधायक या किसी पार्टी का नेता नहीं जेल रहा था बल्कि कई खाकी वर्दी धारग भी उसके इस आतंग का प्रकोब देख चुके हैं उसे एक शक्स ने खुद को खांदान की लकीर से कैसे अलग किया ये मुक्तार अंसारी से बहतर कोई नहीं बता सकता खांदान की पहचान उस शक्स ने अपने बदल कर रही ये वही परिवार है अंसारी परिवार जिसका नाम देश में सम्मान के साथ एक वक्त लिया जाता था वो परिवाद अपने इलाके में खौफ का दूसरा नाम बन गया तांक्यू टू मुक्तार अंसारी जिस शक्स के हिस्से ये सारी तोहमत आई आज वो चिर निद्रा में है और अभी उसकी डेट बॉडी को बांदा से गाजी पुड ले जाया जा रहा है वो शक्स का नाम मुक्तार अंसारी पैसट केसे में नाम आज केस में सजा दो दो मामलों में उम्र कैब और पिछले खरीब 18 साल से सलाखों के पीछे यही असली पहचान मुक्तार अंसारी के लेकिन सियासत इन सब चीजों को नहीं देखती है सियासत देखती है कि मुक्तार अंसारी का रुटबा क्या था जो दिखाता है कि 1996 से गाजीपूर के आसपास के लाकों में मुक्तार का सियासी दबदबा कभी कम ही नहीं हुआ और इसलिए कल जब साथ साल की उम्र में बांदा जिरा अस्पताल में इलाज के दौरान मुक्तार अंसारी की मौत हुई तो सियासी पारा गर्म हो गया गर्माहट ऐसी के बांदा से 112 किलोमीटर दूर बैठे कॉंग्रेस नेता पपू यादव समेथ विपक्ष के कई नेता 862 किलो मीटर दूर बैठे, कॉंग्रिस नेता पप्पू यादा, विपक्ष के कई नेता, माफिया की मौत को हत्या बता कर सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं ब्यार की राज़ारी पट्ना में पूर्व उपमुख्य मंतरी तेजस फिर्ट